डॉक्टर अब Solangi भाई बोलूँ मैं। <laughs> Doctor Solangi या सलमान है।
आप सलमान बोल रहे हैं, कोई मसला नहीं है।
सलमान भाई इनका नाम सलमान है। खैर लेकिन मैं आपको डॉक्टर साहब ही बोलूँगा। डॉक्टर साहब एक बात बताएँ।
जी।
आपकी पॉडकास्ट आई जुनैद भाई के साथ एंड बहुत सारे लोगों ने उसको देखा बहुत सारे लोगों ने उसको पसंद किया।
हम्म।
मतलब वही वाली बात होती है ना जब सारे कज़न्स आपस में बैठ के मिलते हैं या दोस्त यार बैठते हैं या कोई बॉन फायर हो रहा हो तो वो एक अमूमन वो बातें चल रही होती हैं।
जी।
तो उसमें जो है मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि ये Horror stories जो आपने सुनाई हैं ये सारी किस्से कहानी ये जर्नी शुरू कैसे हुई?
वैसे जर्नी जर्नी जो है ना उसके दो पार्ट्स हैं।
इंटरेस्टिंग
पहला तो ये है कि पहले तो मैं बिलीव ही नहीं करता था इन चीज़ों पे। जो पहली पॉडकास्ट हुई है जुनैद के साथ, वो पोस्ट कुछ इवेंट्स के बाद हुई थी, जिसके बाद मुझे एक्चुअली एक्सेप्ट करना पड़ा, नहीं यार ऐसा होता है। स्टोरियाँ जो पहले उसके अंदर जो डिफरेंट उसके साथ की हैं, उसमें मैंने कुछ स्टोरीज शुरू के अंदर सुनाई। वो तो हर ख़ानदान की एक अपनी होती है, मामू के साथ ये हुआ था, चाचा के साथ ये हुआ, और ज़रूर मामू के साथ ज़रूर होता है।
हमारे मामू के साथ भी बहुत हुआ था हाँ।
ये भी एक चीज़ मैंने देखी है over the last two years के जितनी मामू की स्टोरी आती है उतनी किसी की नहीं आती। तो मामू के साथ अब वो पूरी स्टोरी होती होते तो बहरहाल बात की बात है वो सारी, लेकिन जुनैद के साथ जब मैंने ये पॉडकास्ट, इसके अजीब सा स्टार्ट भी आप देखें क्या हुआ कि जुनैद उस ज़माने में एक पॉजिटिव पाकिस्तान पे पॉडकास्ट चला रहा था शुरू में, लाइक थ्री इयर्स अगो समथिंग।
हम्म।
तो कभी सोलर वाले, कभी कुछ, कभी कुछ लोग आते थे।
हम्म।
अब वो बैठे हुए सोच रहे थे कि मेरा नेक्स्ट गेस्ट कौन होगा, ठीक है। मैं और उनके एक और दोस्त थे अरसलान साहब, हम बैठे हुए अपनी बातें कर रहे थे क्योंकि वो एक अलग माइंड में, उनके फ्रेम ऑफ माइंड में भाई साहब चल रहे थे, अपनी सोच रहे थे, फ़ोन कर रहे थे, लोगों को देख रहे थे कि आप क्या लेके आना है।
हम्म।
मैं और अरसलान, क्योंकि अरसलान इनके दोस्त थे और मैं जुनैद का था, तो we didn't know each other.
हम्म।
तो बिला वजह पता नहीं कहाँ से ये टॉपिक शुरू हो गया, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, मेरे घर में ऐसा हुआ, उसके घर में ऐसा हुआ, मैं उसने कुछ बोला, मैंने कुछ बोला, अब हम आपस में लगे हुए हैं, जुनैद सिर्फ चुप बैठ के हमें घूर रहा है।
ओके।
थोड़ी देर में उसने बोला एक काम करो तुम लोग ये काम पॉडकास्ट पे कर लो आके, क्योंकि मेरे पास इस वक्त कोई गेस्ट समझ में नहीं आ रहा, तो तुम ही आ जाओ। तो अरसलान के पास क्योंकि कंटेंट थोड़ा कम था तो मुझे ही उठा लिया और वो सारी स्टोरीज़ उन्होंने डालनी, जिसकी वजह से वो JinnStories वन की एपिसोड एपिसोड बनी थी।
जिन स्टोरीज पार्ट वन बहुत हो बिल्कुल बिल्कुल।
अब उससे पहले क्या हुआ, वो उसमें भी मैंने उस पॉडकास्ट में कहा था कि मैं पहले एक रहता था Apartment में, नाम इसलिए नहीं लेता फॉर ऑब्वियस रीजंस
लेकिन वो Apartment मुझे पता है।
जी।
<laughs>
उस Apartment की स्टोरी ये थी कि हमारी ओनरशिप थी, लेकिन वही जो प्रॉपर्टी के मसाइल होते हैं, हम पोजेशन नहीं मिली थी, वो Apartment बिल्डिंग खाली पड़ी हुई थी काफ़ी टाइम से।
हम्म।
हम वहाँ जब पोजेशन मिला, ऑब्वियसली कोई रेंट पे क्यों रहना चाहेगा, फ़ौरन शिफ्ट हो गया। शिफ्ट होने के कुछ दिन तक बहुत अच्छा रहा, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता कुछ अजीब अजीब चीज़ें फील होती थी, दिखती थी। लेकिन क्योंकि मज़े की बात ये थी कि उस फ्लोर पे सिर्फ वो Apartment का फिफ्थ फ्लोर था, उस पर हमारे अलावा कोई रहता ही नहीं था।
ओके।
इसी तरह वो बिल्डिंग में ऐसा था कि सातवें फ्लोर पे कोई एक बंदा, सेकंड फ्लोर पे दो फैमिलियाँ।
और कितने मंजिला बिल्डिंग थी?
ग्यारह।
ओके।
ग्यारह मंजिला बिल्डिंग में गिनती के पांच लोग फैमिलियाँ रहती होंगी। हम वहाँ रह रहे हैं जी, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, दोस्त आ रहे हैं वगैरह वगैरह। हर कोई छोटी मोटी कोई ना कोई स्टोरी सुनाता रहता यार ऐसा हुआ वैसा हुआ, मतलब ऐसा कुछ नहीं होता, तुम्हारा वहम है। फिर अभी थोड़ी देर पहले मैं यही बता रहा था कि मेरे एक दोस्त हैं बड़े अच्छे, फ़ारूक साहब, तो खैर यहाँ नहीं रहते कराची में, वो मिलने आया करते थे, उनकी रात की शिफ्ट हुआ करती थी।
हम्म।
टेक टेक्निकल क्रू का पार्ट थे वो, इंजीनियरिंग के, वो ओरासकॉम जैज़ वगैरह के। तो वो रात की शिफ्ट होती थी, तो वो आठ या नौ बजे लगती थी, तो वो हमेशा शाम में ऐसे ही पहुंच जाते थे मेरे पास, एक दो घंटा लगाया फिर वहाँ से निकल गए।
ओके। हम्म।
वो आ जाते थे। अक्सर ओकेजन वो कहता था कि मैं उतरा तो तुमने ये किया, तुमने वो किया। मैं बोलता था मैं क्यों उतरूँगा भाई, पांच मंजिलें नीचे। और मज़े की बात उस Apartment की ये थी कि जो लिफ्ट थी ना उस Apartment की, वो इतनी कोई सुस्त, आधा घंटा आपको लगता था अगर आपने लेट से सेवन्थ फ्लोर पे जाना है।
हम्म। ओए होए होए।
उसको ट्यून करवाते रहते थे, वो थोड़ी सी तेज़ होती थी, फिर वो ढीली हो जाती थी, बहुत ही वाहियात।
हाँ। तो लोग सीढ़ियाँ ही ले लेते थे।
नीचे वाले तो ले लेते थे, अब जिसका फिफ्थ एंड अबव था वो फिर परेशान हो जाता था कि भाई यार ये क्या है। तो एक बड़ा मरहला था वो भी, एक ही लिफ्ट थी और वो ऐसी थी।
हम्म।
अब आप जा रहे हो आ रहे हो जा रहे हो, अब बिजली जाएगी, कोई बैकअप जनरेटर भी नहीं था, लिफ्ट बंद तो जाओ, अब जो हमारी मर्जी है।
सही।
बड़ी अच्छी बात है, उस जब तक उस Apartment में रहता था बड़े फिट थे, क्योंकि सीढ़ियाँ इतनी चढ़नी उतरनी पड़ती थी, लेकिन बहरहाल वो एक अलग कहानी। तो एक दिन वो यही हुआ कि वो ऊपर बैठे हुए थे मेरे पास, लाइट चली गई, बिजली ऑफ, अंधेरा गुप। मैं उनको ऑफिस जाना था, मैंने कहा भाई तुम उतरो और जाओ, मैं नहीं आ रहा। अब वो उतरे, उतरते के थोड़ी देर के बाद एक कॉल आई, बोले तुम मेरे पीछे पीछे उतर रहे हो, ड्रामेबाजी नहीं करो। तो मैंने उनको बोला भाई ऐसा तो कुछ नहीं है, क्योंकि मेरा उससे बड़ा अच्छा पुराना मजाक चलता था, तो उसको पता था ऐसे प्रैक्टिकल जोकर्स तो हम हमेशा ही से थे।
हम्म।
तो पहले बोला, उसने कहा नहीं, दोबारा, फिर दोबारा, तीसरी दफ़ा कॉल आई, तो मैंने कहा कहाँ हूँ? कहा था मैं पार्किंग में पहुँच चुका हूँ, मैं तुम्हें फर्स्ट फ्लोर के जीने पे देख रहा हूँ। जो वहाँ मुझे अंधेरे में एक शेप नज़र आ रहा है क्योंकि लाइट नहीं थी। कहते हैं वो वो ये बात भी हो रही है, उसके पास मेरे ख्याल है कोई तैंतीस दस टाइप का फ़ोन था, तो इतना कुछ सीन भी नहीं था। तो वो कहता है कि ये तुम खड़े हो मुझे सामने नज़र आ रहे हो, या तो नीचे आ जाओ या अगर मुझे तंग किया या कुछ डराने की कोशिश की तो मैं पत्थर मार दूंगा।
पत्थर मारूंगा।
मैंने कहा एक काम करो, तुम ज़रा मुंह बाहर निकाल के ऊपर की तरफ देखो, फिफ्थ फ्लोर की तरफ। इन्होंने नीचे से मुंह हाथ निकाल के मोबाइल की वही लाइट से हल्की सी जलाई, मैंने ऊपर से अपना जलाया मोबाइल। तो ये कहते हैं तुम ऊपर हो? मैंने कहा हाँ। तो ये कौन है? मैंने कहा मुझे क्या पता कौन है। अब वो कह रहे हैं कि मैं जा रहा हूँ और मैं अब जब तक बिजली नहीं आएगी ना मैं तुम्हारे यहाँ नहीं आऊँगा, अंधेरे में नहीं आऊँगा। मैंने कहा ठीक है। अब इस तरह के इंसिडेंट चलते रहते थे। अब वो एक वो एक ड्राइवर वाली स्टोरी कि कि ड्राइवर साहब एक दिन मुझे कॉल आती है ऑफिस में, और घर का ड्राइवर था।
बताएं बताएं ड्राइवर वाला क्या क्या सीन था वो? ये आपके ऑफिस का ड्राइवर था, घर का ड्राइवर था? ठीक है।
रखने का वजह ये थी कि ऑफिस हमारा माशाल्लाह ऐसा था कि दस ग्यारह बजे आते थे, ऑन एंड ऑफ, एक दिन छोड़ के एक दिन, तो घर वाले बड़े परेशान
हम्म। घर के काम काज के लिए लाना ले जाना, छोटे मोटे काम के लिए।
छोटे मोटे काम के लिए। तो बंदे को रखा और बोला कि आप क्योंकि फिफ्थ फ्लोर पे रहती हैं, उनको कभी सामान घर वालों को चाहिए हो, अम्मी को या किसी को, तो आप जाना, बराबर में ही मार्केट है, जाके ले आना, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है।
हम्म।
एक दिन फ़ोन आता है, वो कहते हैं जी कि मैं ऊपर फिफ्थ फ्लोर पे नहीं आऊँगा। तो ये क्या बात हुई? घर वाले भी कह रहे हैं जी इसको बुला रहे हैं, ऊपर नहीं आ रहा। अच्छा, समझ भी नहीं आई ये क्या तमाशा शुरू हो गया। या मैं घर आता हूँ, मैं देखता हूँ। मैं घर पहुँचा, मैंने ड्राइवर साहब को पकड़ा, मैंने कहा भाई मसला क्या है तुम्हारा? तो कहता है कि बस आप समझेंगे नहीं बात को, मैं ऊपर नहीं आना चाहता।
हम्म।
तो हैरत हुई, मैंने कहा भैया जो बात है तो मैं रखा इसी काम के लिए, अब तुम ऊपर नहीं आ रहे तो मेरे किस काम के? कुछ छोटी मोटी चीज़ें लाने के लिए वो खुद नीचे उतरेंगे क्या? तो वो कहता है आप, मैंने कहा मसला क्या है, मसला बताओ। मुझे दिमाग में ये बात चल रही है कि किसी ने कोई बदतमीज़ी कर ली है, कोई जिस तरह के होते हैं मसाइल।
हम्म कोई बात बुरी लग गई है।
अब वो कहते हैं जी कि वही लिफ्ट वाला सिनेरियो कि मैं ऊपर आया, मुझे बुलाया कि भाई ऊपर आ जाना फिफ्थ फ्लोर पे, मैं कोने पे कहीं बैठा हुआ था, मैं आया टहलता हुआ तो लिफ्ट बंद हो रही थी या बंद थी, तो मैंने बटन दबाया, खुली, और वो खुलती बड़ी सुस्त तरीके से थी, आराम आराम से बंद करके पूरा, मतलब पूरा जी हॉरर शो स्टाइल उसने दिया हुआ था। तो अब वो खुलती है तो अंदर कोई खातून खड़ी हुई है, अच्छे कपड़े उन्हीं ने पहने हुए और बकौल इनके कि चेहरा उनका नज़र नहीं आ रहा, और चेहरा उसने अपना मुझसे फेर के बटन जो है लिफ्ट के उस तरफ किए हुए।
कोने की तरफ मुंह यूं किया हुआ,
हाँ, अब ये भाई अंदर आए और इन्हें देखा कि फिफ्थ फ्लोर का बटन दबा हुआ है, तो इन्होंने कहा और सोचा कि भाई ये इनकी कोई गेस्ट आई नहीं है।
क्योंकि फिफ्थ फ्लोर पे एक ही घर था।
एग्जैक्टली। तो ये इज्जत से पीछे होके खड़े हो गए कि भाई ये हैं वहाँ पे, कुछ सामान इनसे मंगाया था शायद डबल रोटी अंडे वट वो ये लेके पीछे खड़े हुए हैं।
ठीक है।
अब फिफ्थ फ्लोर आया, ऊपर आया, दरवाज़ा खुला, वो निकली, ये पीछे पीछे निकले। अब पता अंदाज़ा है कि भाई ये हमारी गेस्ट हैं कोई पीछे पीछे। अब वो हमारे चल कॉरिडोर से क्रॉस होते हुए दरवाजे पे आ गई, दरवाजे पे आई, ये पीछे पीछे आए। अब कहते हैं वो चलती बिल्कुल गेस्ट हैं, ये हमारे ही घर जा रही हैं।
कंफर्म हो गया कि मतलब घर ही जा रही हैं।
अरे वो चलते चलते गेट पे आई, गेट से आर पार चली गई। कहते हैं बेल बजाई, घर वाले बाहर निकले, सामान दिया, बोला मैं ऊपर नहीं आऊँगा अब। कहती ये स्टोरी मुझे सुनाई उन्होंने, मैंने मैंने तो कहा यार ये क्या मतलब कुछ पी रहे हो, क्या कर रहे हो? जहन में तो ये आता है ना कि आजकल क्या क्या कर रहे हो आजकल।
हाँ। क्या क्या कौन सा नया वाला कर रहे हो?
हाँ अब अगला जो है वो उसकी शक्ल भी अजीब सी हो रही है, मुझे भी ज़्यादा डांटते हुए अजीब सा फील हो रहा है यार, उसकी थोड़ी ज़्यादा मैं मार रहा हूँ, लेकिन क्या करे बंदा।
अब बंदा बोले भी तो किस बात पे बोले?
अब वो ऐसी स्टोरियाँ सुना रहे हैं यूँ यूँ मैं ऐसी बात बकवास नहीं करो, बस जो इज्जत के साथ काम करो करो, करना है तो करो वरना दूसरा आ जाएगा।
हम्म।
बात ख़त्म कर दी। अब ये जब स्टोरी ख़त्म हुई, आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजर, छोटी मोटी चीज़ें होती रहती थी। ऑब्वियसली जो घर में रहते थे उनको ज़्यादा फील होता था, क्योंकि मैं क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ द टाइम तो वीक पे होता ही नहीं था।
हम्म।
पाँच दिन तो मैं पूरे पूरे बाहर होते थे।
हम्म।
वीकेंड पे भी ऐसा होता था कि सुबह उठे तो कोई बारह एक बजे दोस्त आ गए बाहर निकल गए, रात को आए थोड़ी देर बैठे फिर बाहर निकल गए, ये वाला हिसाब होता है, तो इतना फील नहीं होता था। तो अब क्या हो रहा है जनाब कि आहिस्ता आहिस्ता लोग शिफ्ट होने शुरू हो रहे हैं ना, देखा देखी कि लोग यहाँ आ रहे हैं, रह रहे हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता लोग आ रहे हैं।
हम्म।
अब घर में बच्चे भी थे, मतलब मेरी सिस्टर साथ रहनी थी, उनकी बेटी भी थी, तो वो अक्सर खिड़कियों को देख के रोती थी। एक अजीब सी बात है, खिड़कियाँ हैं ना Apartment की, और ये भी फिफ्थ फ्लोर पे नीचे व्यू आ रहा है, वो रो रही है, वो खिड़की तरफ देखे रोए, पर्दे वर्दे डाल दो तो मामला थोड़ा सा ठीक हो जाता।
हम्म।
अब अगला नहीं रियलाइज़ करता ना, अब आप बोलोगे इसको क्या है, बच्चा है बोल भी नहीं सकता। अब आप अज्यूम कर रहे हो कि ऐसा कुछ ड्रामा है, मतलब कोई बात नहीं, बच्चे को खिड़की में पर्दे डाल दो भाई, वो आंखें में शायद धूप चुभती होगी या कुछ होता होगा, ऐसा कुछ, इस तरह की छोटी मोटी एक्टिविटीज़ चल रही हैं। वन फाइन डे मैं रात को माशाल्लाह एज यूजुअल ग्यारह कोई बजे ऐसे ही कोई टाइम पे वापस आया। घर पहुँचे, घर वालों ने बोला कि हमको शादी में जाना है। अब हमारा तो वही टाइम है, साढ़े दस बजे के बाद शादियों में जाने का टाइम होता है।
सही है। हम्म।
तो मैंने कहा भाई मैं तो बिल्कुल ही फ्लैट हूँ, आप लोग जाएं एंजॉय करें, मैं घर पे हूँ। बैठ गए घर पे, सारे लोग चले गए। अब आप सोच सकते हो कोई तीन कमरे का कितना बड़ा Apartment होगा, ठीक है। अब जिस तरह हम इस रूम में बैठे हैं, मेरे बिल्कुल पीछे एक दरवाज़ा है और इतना ही बड़ा वो लॉबी का एरिया था उस Apartment की, जहाँ पे मतलब टीवी लाउंज बना हुआ था।
हम्म।
ये इधर सामने किचन है, ये टीवी लाउंज एरिया है, ये मेन गेट का दरवाज़ा है।
ठीक है।
मैं यहाँ बैठा हूँ, सब लोग चले गए हैं, खाना माइक्रोवेव में गर्म करके टेबल पे रखा है, टीवी पे कुछ लगा रहा हूँ खाना खाने के लिए, वही बेल बजना शुरू हुई।
अब जाके दरवाज़ा खोला, कोई नहीं। अजम्पशन एक बिल्कुल दूसरे कॉर्नर पे उस फ्लोर के एक फैमिली शिफ्ट हुई है, उनके पास, उनके साथ दो बच्चे थे, शायद छः साल का था या दस साल का था।
हम्म।
दिमाग में क्या बात है ये कि ये ये हरकतें ये कर रहे हैं।
बेल बजा के भाग गए होंगे।
ऑल्दो अभी ये दिमाग में ख्याल नहीं आया कि वो लोग अभी शिफ्ट नहीं हुए हैं, वो तो आते हैं दिन में काम वाम कराते हैं और चले जाते हैं। लेकिन दिमाग में मतलब अपने आप को सेटिस्फाई तो फ़ौरन करता था ना, नहीं ऐसा नहीं था। बैठ गए, फिर बेल बजना शुरू हुई, फिर दरवाज़ा अब खाना एक बंदा खा रहा होता है कितना इरिटेटिंग होता है ना।
हाँ तपा हुआ होता है अबे अबे लुकमा गया नहीं फिर बेल बजना शुरू।
हाँ अभी आपने निवाला मुंह में डाला, फिर बेल बजना शुरू हो गई। अब यार वो आप उठे गए दरवाजे पे, दरवाज़ा आपने खोला, फिर कोई नहीं। अब फ्लैट का क्या होता है भाई, एक आपका लकड़ी का दरवाज़ा होता है, फिर आपने एक लोहे की ग्रिल बनाई हुई होती है, ठीक है।
एक लोहे की ग्रिल बनाई होती है।
अब वो ग्रिल के आर पार में देख रहा हूँ कुछ भी नहीं है। मज़े की बात, वो जो कॉरिडोर था ना, वहाँ अपार्टमेंट वाले मर गए, लेकिन वहाँ लाइट नहीं जला के जला सके, हमेशा अंधेरा होता था जो कॉरिडोर था।
लो बाहर जो कॉरिडोर जो होता है।
बल्ब लगाओ दो दिन में फट जाता था, मतलब बाकायदा किरची किरची। एक अजीब सा इत्तेफाक था। हम यही कहते थे कि भाई ये वायरिंग है तुम्हारी फॉल्ट है, ये आग लग जाएगी यहाँ पे, कुछ करो इसका।
हाँ।
वो आते थे, वो दो दिन के बाद कोई आ, भाई साहब आके सेवर ला के जाते थे, दो दिन के बाद वो नीचे पड़ा होता था। तो सिमिलरली अंधेरा रहता था। अब फिर बजी, फिर खोला, अब कोई नहीं। अब बिल्कुल ही जो है ना वो वाली पोजीशन आ गई, हट गई ना, मतलब क्या मसला, मसला क्या है तुम्हारा, वो वाली पोजीशन होती है ना। दरवाज़ा बंद है, मेरा दरवाजे पे हाथ है, मैं खड़ा हूँ और अब मैं सोच रहा हूँ, अभी एक अपनी ख्यालों में हूँ ना यार, कोई तमीज़ होती है, कोई तरीका होता है।
कि बजे अब बेल।
बेल बजना शुरू हुई, मैं दरवाज़ा ऐसे ही खोल लिया, मैंने कहा साले दरवाज़ा खोला, कोई है ही नहीं, बेल बज रही है। मैं इज्जत के साथ दरवाज़ा बंद किया, जाके बैठ गए। बेल बजती रही थोड़ी देर, उसके बाद बंद हो गई। अब एहसास हुआ कि यार ये तो कुछ मामला टेढ़ा है,
कुछ ज़्यादा ही टेढ़ा है तो।
कुछ तो टेढ़ा है। इज्जत के साथ उठे अम्मा के कमरे में, क्योंकि ऑब्वियसली सबकी अम्मा ऐसी होती हैं भाई, सिपारे रखे हुए हैं, दुआएं ये वो, वहाँ जाके बैठ गए, वहाँ जाके खाना खाना शुरू कर दिया, बोला छोड़ो, सोचना नहीं है इस बारे में।
छिपा रहे हाँ।
तो आम वहाँ पे ये ड्रामे शुरू हुए और फिर इस तरह बाकायदा अटैक में मुझ पे हुआ तो मुझे एहसास हुआ कि यार यहाँ जो लोग जैसे कह रहे हैं ना, यहाँ कुछ मामला तो है, कुछ ठीक नहीं है। लेकिन फिर भी वो एक तसल्ली होती है ना, नहीं यार ऐसा भी कुछ नहीं है कि कोई परेशानी की बात है, जाने दो। एक दिन भाई लेट वापस आ रहे हैं एज यूजुअल, तो अब अपार्टमेंट की खासियत ये थी कि सीढ़ी चढ़ के ऊपर जाने का कोई रास्ता नहीं था अगर वो पैदल आए।
हम्म।
आपने जाना है ऊपर रैंप से गाड़ी पे, अगर आप पैदल आएंगे तो रैंप पे ही चढ़ के आप ऊपर जाएंगे।
ऊपर चढ़ के आए, वो बीच में बिल्कुल हर तरफ ऐसे अपार्टमेंट से बीच में लिफ्ट का कॉरिडोर था। अब जा रहे हैं, सामने बंद हो रही है वही जी हॉरर शो लिफ्ट, आराम आराम से, अंदर कोई
एक वो वाइट एनर्जी सेवर बल्ब लगा होगा हल्का सा ब्लिंक कर रहा होगा।
हाँ वो कोई साहिबा खड़ी हुई है अंदर, नज़र आ रही है दूर से कि कोई शेप है, अंदर कोई साहिबा खड़ी हुई है। अब आप जा रहे हैं, हम चढ़ते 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 ऊपर पहुँचे। अब लिफ्ट इतनी मतलब एक थोड़ी सी खुली रह गई। मैंने कहा अगर मैं थोड़ा सा भाग के जाके, क्योंकि अगर ये गई तो मैं पंद्रह बीस मिनट में यहीं खड़ा रहूँगा। भाग के जाके जब लिफ्ट पर पहुँचे तो दरवाज़ा हो चुका था बंद। बटन दबाया, लिफ्ट का दरवाज़ा फिर आराम आराम से खुला। अच्छा अंदर खातून नहीं है, अंदर ज़मीन पे एक छिपकली है, अजीब सी ना, मोटी सी खातून का।
खातून गायब हो गई वो।
अब एहसास नहीं हुआ ना, वो अब अपने धुन में छिपकली देखी, हालत थोड़ी सी नहीं यार मैं सीढ़ियों से चले जाता हूँ। सीढ़ी से ऊपर चले गए, ऊपर जाके एहसास हुआ लिफ्ट में तो कोई था, वो कहाँ गया? कहा वो तो नहीं। <laughs> छिपकली देख के हमारी थोड़ी सी हो गई थी, उन्होंने कहा छिपकली के चक्कर में हम सीढ़ी से चले गए, <laughs> जबकि वो खातून गायब हो गई। जो छोटे मोटे इंडिकेटर्स आते रहते थे। वो अपार्टमेंट जब हमने छोड़ा है ना, वो इसलिए छोड़ा कि जब पूरा फ्लोर आबाद हो गया था ना,
अबे अब छोड़ने के इतने सारे रीजन है उसके अलावा कौन सा रीजन चाहिए?
ये तो मैं ओवर एक साल रहे वहाँ, एक साल थ्रू आउट कुछ ना कुछ होता रहता था।
हाँ, एक साल रहे और ये एक साल थ्रू आउट आपके साथ ये।
पहले एहसास नहीं होता तो फिर फ्रीक्वेंसी बढ़ना शुरू हो गई। एंड में जाके फ्रीक्वेंसी ये हो गई थी कि रात को ख्वाब भी अजीब से आते थे, वो मार धाड़ वाले, खून खराबे वाले।
हम्म।
और अब्बा भी बहुत बीमार रहते थे, मतलब तबीयत ठीक होके ही नहीं रहती थी, अस्पताल अक्सर जाना पड़ता था। और बच्चे मुस्तकिल तंग थे, ज़मीन पे पैर रखने को तैयार नहीं ना, ऐसी वाली हालत हुई हुई।
हम्म।
और मतलब एक अजीब सा ऑरा हो गया था, बिल्कुल एक परेशानी वाला ना। उसके बाद फिर एक साहब को बुलाया गया, क्योंकि ख्वाब जो लास्ट आया था ना वो सबको सेम आया था, पूरे घर को।
अच्छा।
और उसमें छोटे बच्चे जो हमारे घर थे उससे रिलेटेड था, और काफ़ी ख़तरनाक, डार्क, बहुत डिस्टर्बिंग ऐसा है कि मैं बत, बताना भी नहीं चाहता।
डिस्टर्बिंग बहुत।
तो उनको फिर बुलाया गया, क्योंकि बड़ा अजीब सी बात लगी कि जो जिससे उठ के पूछा कि मैं आज रात मैं सो नहीं पाया, मैंने ये देखा, तो अगला बोलता है मैंने भी ये देखा, तो अगला बोलता है मैंने भी ये देखा। अब्बा से पूछो वो भी यही देखें, अम्मी ने भी वही देखा, बहन ने भी वही देखा, भाई ने भी वही देखा।
ओए होए होए।
अजीब सा एक शॉकिंग फैक्टर हो गया। फिर ये हुआ क्या?
बिल्कुल।
फिर किसी हिसाब से रिश्तेदार थे बेचारे, मरहूम हो गए, उनसे पूछा, उन्होंने कहा कि मैं घर का आपका एक चक्कर लगा लेता हूँ, मुझे कुछ अजीब मतलब एक फीलिंग आ रही है कि कुछ और किस्म का मसला है।
हम्म।
अब वो बेचारे ज़ईफ़ आदमी थे, वो घर में कॉरिडोर से लिफ्ट से निकले, उनकी कमर झुकना शुरू हो गई, यूँ यूँ यूँ। अब वो घर के दरवाजे पे बिल्कुल ऐसे हैं जैसे कि रुकू में चल रहे हैं।
बोल कुछ नहीं रहे, बस आयतें पढ़े जा रहे हैं। दरवाज़ा खोल के अंदर बिठाया, थोड़े रिलैक्स हुए, पसीने पसीने, उनको चाय वाय पिलाई तो उन्होंने बोला इतना वज़न मेरे कंधों पे पड़ गया था, क्योंकि आयतें वो कुछ होती हैं वो रिपीट पे पढ़ते हुए आ रहे थे, तो कि सांस लेना मुश्किल हो गया था एंड में। उन्होंने फिर बताया कि भाई यहाँ पे ऐसा है कि कुछ यहाँ इसी अपार्टमेंट में रहता था, वो आप लोगों के शिफ्ट होने के बाद बाहर निकल गया, वो बराबर या कहीं और शिफ्ट आगे पीछे हो गया, फिर वहाँ लोग शिफ्ट हुए, फिर इस तरीके से पूरी जगह जब आबाद हुई तो वो इन कॉरिडोर्स में रह गया। तो वो इस अपार्टमेंट के कॉरिडोर्स में, लिफ्टों में इधर उधर घूमता रहता है और उसको आप लोगों से शदीद गुस्सा है।
हम्म। हम्म।
आपके आने के बाद उसका जो ठिकाना था वो डिस्टर्ब हुआ, तो वो आप लोगों से शदीद गुस्सा है और वो आप लोगों को छोड़ेगा नहीं, छोड़ेगी नहीं।
वो डिस्टर्ब हुआ है। छोड़ेगी नहीं।
जी, तो बेहतर ये है कि आप, क्योंकि आप घर छोड़ दें, क्योंकि अब इशू वो आ रहा था कि तबीयत ख़राब, ज़ईफ़ लोग जितने थे घर में सबकी तबीयतें ख़राब, बच्चे परेशान, वो वाले इश्यूज आना शुरू हो गए थे।
आप घर छोड़ दें।
तो हमने फिर वो अपार्टमेंट छोड़ा। उसके पीछे एक पूरी वो जो साइंस चलती है कि भाई दुआएं पढ़ाई जा रही हैं, ख़त्म हो रहे हैं, बकरे ज़िबा हो रहे हैं, ये पूरी चीज़ें करा के अपने ऊपर से बला टाली, तब जाके फिर एहसास हुआ कि नहीं यार ऐसा होता है। ये जो लोग स्टोरियाँ सुनाते हैं, ज़रूरी नहीं है कि हर कोई सच हो, लेकिन ऐसा होता है।
हम्म। डॉक्टर साहब एक बात बताइए, ये कौन से ईयर की बात है सारी?
2007 से 8 के दरमियान।
2007 से। क्या आज भी उस बिल्डिंग में ऐसा सीन है अभी भी?
बिल्कुल है। वही मैं बता रहा था कि मेरा एक दोस्त था जो ऑफिस का ही कोलीग था, आ, वो हिंदू कम्युनिटी से बिलोंग करता है।
हाँ।
तो उनका, उनकी जो रिश्तेदार थे उनकी कोई ज़मीनें थी चावल वगैरह की ना, एक्सपोर्ट की, तो उनको एक समझ लो वीकेंड होम चाहिए था।
सही है।
वो आएंगे दो तीन दिन अपना वो काम एक्सपोर्ट वेक्सपोर्ट के कोई मसले मसाइल सॉर्ट करेंगे और वापस चले जाएंगे।
चले जाएंगे।
तो मियाँ बीवी ने सिर्फ आना होता था, दो चार दिन, दो चार दिन रुकना था। अब मेरे जो दो साहब थे, इन्हीं ने मुझे कॉल की दो इस इंसिडेंट के भी दो तीन साल के बाद।
हम्म।
अब मुझे कहता है कि दूर के कोई रिश्तेदार हैं वो, उनके डायरेक्ट नहीं है। कहता है फिर मैंने जब उन लोगों की घर की स्टोरी सुनी ना, मैंने इंक्वायरी की और पूछा, तो एक्चुअली इशू ये था, हस्बैंड जो था काम पे जाता था और जो बेगम थी वो कहती थी मैं अव्वल तो मैं एक दफ़ा के बाद इस अपार्टमेंट में रुकना नहीं चाहती, और वो क्लेम करती थी कि उसको लोग नज़र आते हैं उस अपार्टमेंट में, औरतें नज़र आती हैं। हस्बैंड कहता था तुम्हारा दिमाग ख़राब है, मैंने तो कभी नहीं देखा। वो भी वो जाते थे सुबह, वो अपने काम वाम लपेट के वापस आते थे, सो जाते थे, वट करते थे, उसका एक आध दिन में काम लपेट के घर चले जाते थे।
हम्म।
वो औरत घर में रहती थी, वो कहती थी कि मैं ऐसा होता है कि सुबह उठी तो घर में शोर की आवाज़ आ रही है, हस्बैंड साहब नहीं है घर पे, बाहर गए ड्राइंग रूम में तीन औरतें ज़मीन पे बैठ के बातें कर रही हैं।
हम्म।
उनको देखा, उन्होंने ऐसा मतलब घूर के इनको देखा कि इनको बोला यहाँ से जाओ, ये अपने कमरे वापस गई। मतलब कहने का उस औरत का मकसद ये था कि पूरे घर में चहल पहल रहती थी, औरतें आ रही हैं जा रही हैं, जैसे ही कोई मर्द नहीं होता था घर में ये शुरू हो जाता था। और हस्बैंड साहब ये कहते थे ऐसा होता नहीं है। एज ए वो टोन, मतलब एज ए सबूत के इधर कोई प्रॉब्लम थी, तो ये स्टोरी जो मेरी थी फिर उनको सुनाई गई कि ये मेरे दोस्त के साथ हुआ था, ये वही अपार्टमेंट है, ये औरत पा ये स्टोरी नहीं सुना रही, वाकई उसके साथ हो रहा होगा। तो ये फिर वहाँ से काउंटर चेक हुई थी।
ओ।
मैं भी सुन के ये कैसे हुआ, उसने फिर पूरा ये बताया इतने सालों से हो रहा है, अब तो उनकी बड़ी अनबन होती है कि मैं कराची नहीं जाऊंगी, वो कहते हैं कराची जाना पड़ेगा, ये वो, तो ये बैकग्राउंड पे अब तलाक तक बात आ गई थी। उसने बोला ये है, तो फिर ये जाके स्टोरी वहाँ पे मतलब आप अभी भी वो अपार्टमेंट मौजूद है,
वो अपार्टमेंट मौजूद है और उन्होंने ऑफ द कैमरा मुझे उस अपार्टमेंट का नाम भी बताया और uh, मैं नहीं बताऊंगा नाम, लेकिन इतना ज़रूर बता सक, बता सकता हूँ कि आपने यकीनन देखा है वो अपार्टमेंट, सबने देखा हुआ है वो अपार्टमेंट, लेकिन मैं नहीं बताऊंगा।
बहुत सब बहुत लोगों ने देखा हो।
जो तुम लोग भी बैठे हो मैं तुम लोग को भी नहीं बताऊंगा, मैं नाम नहीं बताऊंगा किसी को, है ना, नहीं बताऊंगा ना, बुरी बात है,
नहीं बताना भाई, वो पड़ोस में जो रहते हैं उनकी बेचारों के लिए मुसीबत हो जाएंगी ना, फिर वो भी डरने लग जाएंगे, उनको तो पता ही नहीं होगा हो क्या रहा है।
उनको पता ही नहीं हो, हो क्या रहा है सीन। अच्छा, तो ये तो आपके साथ यहाँ से स्टार्ट हुई था आपको सारी चीज़,
यहाँ से इस चीज़ पे मेरा इंटरेस्ट डेवलप हुआ कि पहले तो हम छोड़ देते ना, आए जाने दो,
इंटरेस्ट डेवलप हुआ। क्या ये एक्सट्रीम है या इससे ज़्यादा भी कुछ हुआ है?
ये मेरे लिए एक्सट्रीम है क्योंकि मैं आई टेंड टू अवॉइड, कोशिश मेरी होती है, क्योंकि जनरली क्या होता है अगर आप ज़्यादा किसी चीज़ में घुसते हो ना तो वो फिर चीज़ आप में भी घुसना शुरू हो जाती है।
हम्म
जिस तरह वो एक कहावत है ना, if you look into the abyss the abyss will look back वाली, तो ये वो वाली चक्कर है।
हम्म
जैसे पॉडकास्ट में भी मेरे साथ दो तीन दफ़ा हल्की हल्की सी चीज़ें हुई।
जैसे कि
अब जब मैंने ये पॉडकास्ट शुरू की थी तो अव्वल तो जुनेद ने जब डाला और सब कुछ किया तो फ्लड आ गया था ना, एक पाँच हज़ार ईमेलें एक साथ, ठीक है, पाँच हज़ार ईमेल्स एक साथ आ रही हैं, लोग फ़ोन कर रहे हैं, पूछ रहे हैं, क्योंकि वो पहली वीडियो तो उसकी आपको पता ही है।
हम्म बिल्कुल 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 बिल्कुल। अल्लाह अकबर।
तो अब चीज़ें उसमें मैं खुद पढ़ता था बैठ के, एक एक ईमेल लोगों को जवाब देने के लिए, क्योंकि ऑब्वियसली इतने सारे लोग आपको रीच आउट कर रहे हैं, आप भी उनको थैंक यू बोलने के लिए कुछ तो बोलोगे।
हम्म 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 हम्म
तो एक एक चीज़ पढ़ता था, वो कंटेंट बहुत ज़्यादा हो गया था। मैं एक मतलब आप पूरा पूरा दिन सिर्फ स्टोरियाँ पढ़ रहे हैं लोगों की, जिसमें लोग क्लेम कर रहे हैं मेरे साथ ये हुआ था, या मेरे फ़लाने के साथ ये हुआ था, मेरे फ़लाने के साथ ये हुआ था।
हम्म
इवेंचुअली कुछ स्टोरियाँ फिर वो बनाने लगा, फिर मतलब टुक मी सम वाइल, क्योंकि जब वीडियो आई थी उसके भी छः महीने के बाद मेरे ख्याल में मैंने एक वीडियो बना के डाली है।
एक वीडियो बनाई, दो वीडियो बनाई, तीन वीडियो बनाई, चार वीडियो बनाई, कंटेंट बहुत था, जब फारिग टाइम मिलता था बनाता था।
हम्म हम्म
अब ऐसा कुछ होता है ना कि जैसे कि कोई आपने कोई स्टोरी के अंदर कोई मतलब अम्यूजिंग सी बात आ गई, like some kind of a lame joke और समथिंग लाइक that, आपने वो चीज़ सुनाई, आपको भी हल्की सी हंसी आ रही है वो बात करते हुए, आपने वो बात बोली, अब आप अकेले घर पे बैठे हुए, रात का तीन बज रहा है, ठीक है, और अपने घर के ड्राइंग रूम में आप बैठे हुए हैं, ये भी नहीं कि कहीं बराबर में कुछ और है, सारे ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे सो रहे, आप नीचे अकेले ड्राइंग रूम में, आपने वो बात की, आपके सामने हल-, hansne ki awazein आ रही हैं, जैसे कि आपके सामने चार लोग बैठे हंस रहे हैं।
हम्म।
आ, उसी वक्त मैंने वो वीडियो पॉज करके इधर उधर देखना शुरू कर दिया, ये, ये, ये लाफ्टर रील कहाँ से शुरू चली।
लाफ्टर कहाँ से आ रहे है वाला? हाँ।
अब मुझे लगा कि शायद मैं, मेरे साथ कोई घर वाला तफरी ले रहा है।
हाँ, किसने नादिर अली की वीडियो प्ले की है?
हाँ, इध-, इधर उधर मैं जाके देखा, कुछ भी नहीं।
तो hansne की आवाज़ आती है।
अच्छा, मोहल्ले में कुछ चौकीदार होते हैं, वो रात में वो गैदरिंग बनाए बैठे हुए होते हैं, तो कुछ ना कुछ कर रहे होते हैं।
हाँ। नीचे देख के टिकटॉक देख रहे होते हैं। हाँ हाँ।
मेरा अजम्पशन, मैंने कहा ये बैठे होंगे, क्योंकि माशाल्लाह डिफेंस में इतनी रोडें बड़ी बड़ी तो है नहीं, एक रोड है, दो दोनों तरफ घर होते हैं।
हाँ।
मैंने कहा ये इनकी हरकत होगी।
हाँ।
निकल के गया, झांका खिड़की से बाहर, वो बैठे ही नहीं है, वो गली के दूसरे कोने में कहीं बैठे हुए, चुपचाप वापस बैठे, कहा दिमागी फतूर है।
हाँ।
दोबारा से रीटेक स्टार्ट किया, फिर कैमरा रखा, सारी चीज़ें रखी, फिर स्टार्ट किया, फिर वो स्टोरी सुनाई, फिर वही लेम जोक सुनाया, फिर hansne ki awaaz आ गई। मैंने कहा अब यार ये तो उस्ताद, ये तो मामला कुछ ख़राब है। ऑडियो बंद की, हिम्मत बना रहा हूँ ना, नहीं यार वीडियो बनानी है। फिर मैंने कहा यार मैं दिन में बना लूँगा, छोड़ो यार। बंद की, जाके सो गए, हिम्मत करके ना, आए थे दस पंद्रह पढ़ के, वो सर पे चादर डाल के सो गए कि भाई जो अगले दिन फिर क्या हुआ जनाब, ये तो बना लिया हमने, वीडियो बना ली, बड़े खुश हो गए जी, कुछ नहीं हुआ, ये तो होता रहता है।
हम्म। हम्म।
एक ये कोविड के ज़माने की बात है, मेरी वालदा थी उस वक्त यूएई में,
हम्म। ओके।
एयर फेयर बंद, मतलब बंद हुआ हुआ था, तो वहाँ फंसी हुई थी, मैं यहाँ था अकेला।
हम्म।
और हमारा घर इस तरह है कि नीचे वाले फ्लोर पे हम लोग रहते हैं, ऊपर हमने रेंट पे अपने रिश्तेदारों को दिया हुआ, तो वो ऊपर थे, तो वो लोग भी नहीं थे, वो भी नहीं थे।
हम्म। ठीक है।
अब घर में मैं अकेला, कोविड का ज़माना, जो गया हुआ है वो गया हुआ है, वो आने वाला नहीं है, लॉकडाउन चल रहा है।
हम्म।
मैंने कहा भाई वीडियो बनानी है, वीडियो बनाने बैठे। अब थोड़ी देर के बाद गेट, दरवाज़ा अंदर की बात हो रही है ड्राइंग रूम की, किसी ने आके खटखटाना शुरू कर दिया। अब आप जाओ दरवाज़ा खोलो, मैं सोच के आ रही है फलाने आ गए, मेरे मामू आ गए, ये आ गए, वो आ गए, उनके पास चाबियाँ थी। अब मेन दरवाज़ा खोलो, कोई नहीं।
एक दफ़ा और किया, फिर कोई नहीं, क्योंकि स्टोरी जो मैं सुना रहा था उस वक्त वो एक मेरे ख्याल इंडियन की थी जिसमें ऐसा ही कुछ था कि दरवाजे बज रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, वो बात करो वो हो रहा है, वो ही हरकत होना शुरू हो जाए।
हम्म।
उस दिन तो ऐसा हाल हो गया था कि मैंने फूड पांडा पे ऑर्डर किया और फूड पांडा वाले के साथ बाहर खड़ा हो गया। और क्या करते हो, कहाँ से आए हो, आधा घंटा खड़ा रहा मैं उसके साथ, घर में जाने की हिम्मत ही नहीं हो रही थी।
अच्छा मेरे साथ एक सीन हुआ था और बहुत अच्छे तरीके से मुझे याद है मेरी रिहाइश थी बहादराबाद में बहादराबाद में वो घर आज भी है। अक्सर मैं ये चीज़ ज़िक्र कर चुका हूँ हमारे ऊपर हम रहते थे और नीचे वाला पोर्शन हमने किराए पे दिया हुआ था। तो नीचे एक फैमिली रहती थी और वो फैमिली जो है ईद मनाने के लिए सियालकोट गई थी ठीक है।
सही है, सही है।
अब नीचे वाला घर है वो बिल्कुल खाली है। उनके घर में एक बच्चा पैदा हुआ था जो कि चलना शुरू हो गया था।
हम्म।
और जब बच्चा चलता है तो उसके लिए नए जूते आते हैं जिसमें चूँ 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 आवाज़ आती है।
हाँ, बबल गमर्स वाले।
ना वो हर हाँ वो वाले वाले बिल्कुल। तो फरमान नाम था वो बच्चा बड़ा हो गया माशाल्लाह से और आज भी मुझसे इन टच में है। खैर वो बच्चा था वो कितने मेरे ख्याल दो कितने दो साल का बच्चा चलना शुरू होता है डेढ़ दो साल का चूँ चूँ वाले शूज़ पहन के।
हम्म।
अब वो नीचे के घर सर खाली है। नीचे उन्होंने हमें बोल दिया कि यार कोशिश कीजिएगा बस हम मगरिब के टाइम पे क्योंकि खुला बहुत था कि नीचे की पार्किंग की लाइट हम जला दें ताकि मगरिब के टाइम पे रोशनी रहे।
हम्म।
सर होता ये था ये साढ़े दस ग्यारह बजे हमारा हम अब्बा का मेरा अम्मी का हम सबका रूटीन होता था हम खाना खाने के बाद छत पे टहल लगाते थे ना वॉक करते थे।
सही है।
अब सर्दियों में कोई अगर पड़ोसी मुल्क मुल्क बोल रहा हूँ अगर पड़ोसी जो है वो फ्लश भी करता था तो उसकी आवाज़ घड़ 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 करके आती थी क्योंकि सन्नाटा इतना होता था।
हम्म।
सर वो जूतों की आवाज़ आना शुरू हुई और घर स्क्वायर में था तो यहाँ से चूँ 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 आना शुरू हुई। अब वो चूँ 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 वो बढ़ते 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 आवाज़ भी बहुत करीब हुई और हम हम ऊपर से देख सकते थे नीचे क्या। हमने यूँ ऊपर देखा कि कौन है, कोई भी नहीं। अच्छा बीच में मैं ख्याल आया कि यार कोई चोर वोर तो नहीं घुसा है। फिर हमारे दिमाग में ये भी ख्याल आया कि यार चोर घुसेगा तो जूते क्यों पहनेगा, समझ रहे हैं आप?
हम्म। हाँ, वो बबल गमर्स के जूते।
हाँ वो बबल गमर्स के जूते क्यों पहनेगा। तो ये आवाज़ आना शुरू हुई। अच्छा उस घर की स्टोरी बेसिकली ये है, आ, वहाँ पे एक आंटी रहती थी, ठीक है, और वो मतलब वो आंटी थोड़ी बहुत धुंधली धुंधली मुझे भी याद है बहुत अच्छे तरीके से। वो एक स्कूल की प्रिंसिपल भी थी और बहुत मशहूर स्कूल है वो आज भी। उनकी डेथ हुई थी। वो दो माँ बेटा रहते थे उस घर के अंदर।
हम्म।
तो स्कूल उनका ये होता सुबह जाती थी और शाम पाँच बजे ट्यूशन व्यूशन पढ़ा के पाँच बजे दरवाज़ा खुलता था, धड़ करके बंद होता था और वो अंदर जाके चली जाती थी।
ठीक है।
एक दिन क्या हुआ सलमान भाई,
हम्म।
वो ऊपर आती है, मैं नहीं था, ऊपर आती हैं और वो समझें कोई थर्ड या फोर्थ डिग्री बर्न थी।
वो पूरी जली हुई थी, ठीक है।
हम्म।
और ऊपर आके वो कहती हैं, अम्मी को कहती है कि यार, अम्मी और नीलो आंटी नीचे होती थी, वो कहती कि मैं मैं जल गई हूँ, मुझे डॉक्टर के पास ले चलो। और वो सर से लेके पैर तक पूरी जली हुई थी, इतना कि जब वो चल कर आई थी ना तो जो कपड़े जो थे ना वो लिटरली ज़मीन पे पड़े हुए थे।
हाँ।
और डॉक्टर्स का बाद में ये कहना था कि जो कपड़े जो उतारे थे ना वो खाल के साथ भी आए थे।
अच्छा।
ना घर में आग लगी थी,
हम्म।
ना घर में कोई चीज़ जली थी, कैसे आग लगी नहीं मालूम, ना वो सुसाइड थी।
हम्म।
अगर वो सुसाइड होती तो वो ऊपर आके ये नहीं बोलती कि मैं जल गई हूँ।
सही बात है।
आज तक वो मिस्ट्री है। उनका इंतकाल हो गया, चली गई इस दुनिया से। उनके इंतकाल के तकरीबन समझें, ये मुझे बहुत अच्छे तरीके से याद है, काफ़ी महीनों तक, मेरे ख्याल है साल से भी ऊपर तक, रोज़ शाम पाँच बजे दरवाज़ा खुलता था, धड़ करके बंद होता था और रोज़ नीचे लाइट जलती थी मगरिब के टाइम पे, जबकि उस घर में कोई नहीं था। एक वक्त मुझे ये भी याद है कि मेरे अब्बा, अल्लाह बख्शे, अब्बा कहते थे कि यार, अम्मी को कहते कि यार बात सुनो, मैं ऊपर नहीं आ रहा, मुझे नीचे आके लेने आओ पहले तुम लोग, मैं ऐसे नहीं आऊँगा।
हम्म। हम्म।
हमारे एक अंकल हैं, फैमिली फ्रेंड है, उज़ैर अंकल, वो बीच में सऊदीया शिफ्ट हो गए थे, खैर वापस आ गए। वो आर्मी में थे ना उस टाइम पे, तो एक आर्मी का थोड़ा वो होता है ना टशन वाला, स्ट्रॉन्ग आदमी, ब्रेव आदमी।
हाँ।
हमने उनको बोला, हमने बोला यार ये क्या सीन होता है देखो। तो उन्होंने लिटरली वो ब्राउन गेट था, ब्राउन दरवाज़ा था लकड़ी का, नीचे लाइट जलती थी, उन्होंने कान लगा के सुना तो अंदर से हमिंग की आवाज़ आती थी कि हम इस किस्म की आवाज़, और बहुत सारे लोगों की आवाज़ें आती थी।
हम्म।
और उस दिन से, मतलब ये मैं बहुत पुरानी बात कर रहा हूँ, उस दिन से और जब तक हम उस घर में रहते रहे, जो भी किराएदार वहाँ पर आए, उनकी फैमिली में जो जो वहाँ रहता था, एक मौत ज़रूर हुई है।
हम्म। हम्म। ब्लैक मैजिक का केस लगता है।
ब्लैक मैजिक मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि देखिए ब्लैक मैजिक अगर होता तो सिर्फ एक फैमिली के साथ होता, हर फैमिली के साथ, अलग अलग डिफरेंट फैमिली के साथ।
नहीं जनरली
और अल्लाह का शुक्र हमारे साथ कुछ भी नहीं हुआ। मेरे साथ वाक़यात होते थे कि क्योंकि ज़ाहिर सी बात है वो जो बच, मैं उनको बच्चे कहूँगा, जो बच्चे थे वो मेरे साथ शरारतें करते थे।
हम्म। हाँ।
अब जैसे मेरे घर में अंदर सीढ़ियाँ बन बनी हुई हैं, ठीक है, मैं कवर्ड है, कुछ भी नहीं है। अब मैं चलता हुआ जा रहा हूँ, जा रहा हूँ, जा रहा हूँ, कुछ गीला गीला महसूस हुआ। अब मैंने यूँ पलट के देखा तो इतना थूक किसी ने मेरे ऊपर फेंका हुआ है। अब फिर मैं अम्मी को बोलता, अम्मी यार ये देखें, तो मेरी अम्मी जाकर डांटती थी।
नहीं जनरली पता है।
अम्मा डांटती कि तुम तुमने क्या हरकत है तुम दिमाग ख़राब हो गया तुम लोगों का।
हम्म।
फुल लिटरली वो डांटती थी तुम क्या तंग करते हो? फिर वो नहीं होता था। अचानक से जूतों का रैक उठाया किसी ने हवा में उठा धड़ करके फेंक दिया।
मेरे भी एक रिश्तेदार थे उनके साथ ये बहुत हुआ है। उनके भी यही तब ये तंग नहीं करते तंग करते थे लेकिन वो मतलब कोई नुकसान वाले पोजीशन में नहीं।
नुकसान वाला नहीं होता था। अच्छा अम्मी का तो ये ये सीन था कि हम लोग इतना आदी हो गए थे। आपने मुझसे सवाल किया ना कि यार तुम इस चीज़ में कैसे है इस पॉडकास्ट में कैसे क्योंकि मैं ये चीज़ मैं बचपन से ना एक्सपीरियंस करता हुआ आ रहा हूँ।
हाँ। हम्म।
बचपन से एक्सपीरियंस करता आ रहा हूँ बचपन से घर वाले अल्लाह का शुक्र इतना वो है कि यार हाँ ये चीज़ एग्जिस्ट करती है ना मैं उनको तंग करता हूँ ना खुदा ना खासा ना कोई उंगली तोड़ता हूँ ना वो मुझ पर अल्लाह का शुक्र आज तक कोई ऐसी चीज़ हुई है।
हाँ। जनरली हर जगह ही होते हैं।
हर जगह अगर नज़र आना शुरू हो तो आप पैर नहीं रख सकते।
हाँ तो हर जगह ही होते हैं। जनरली ऐसा कोई मसला होता नहीं है।
हम्म।
इशू आप खुद क्रिएट करते हैं या वो क्रिएट वो क्रिएट उस सेंस में करते हैं क्योंकि जहाँ तक पढ़ा है देखा है मतलब काफ़ी रिसर्च ये तो सब्जेक्ट ऐसा है ना इस पर कोई कंक्लूसिव रिसर्च भी नहीं है कि आप बोलें कि ये रिसर्च है जिसमें ये ये चीज़ें लिखी हुई हैं।
हम्म।
ऐसी कोई चीज़ नहीं है। आपको सिर्फ कुछ रूल्स बता दी और इनसे दूर रहने को कहा है ज़्यादा घुसने को नहीं कहा है।
सलमान मैं आपसे मैं एक बात पूछना चाहूँगा ये इसी बात पे सवाल मेरे दिमाग में आपने कहा ये एक रिसर्च नहीं है ये वो।
हम्म। हाँ।
आपको लगता है कि जो लोग रिसर्च करते हैं इस चीज़ के ऊपर उनका दिमाग पलट जाता है?
हम्म। मेरा ख्याल है। जनरली बहुत बुक्स लिखी गई थी इस पे पुरानी सदियों में चौदह सौ सदी में इस तरीके उस ज़माने में।
ओके।
उसके बाद से इस सब्जेक्ट पे ऐसी कोई बुक नहीं मिलती कि ये कौन है ये क्या है। मतलब एक बुक अल बुलहान है किताब अल बुलहान ऐसे कोई नाम है।
हम्म।
वो भी कोई रेयर कॉपी थी कि किसी बादशाही फैमिली के लिए एज ए इंसाइक्लोपीडिया बनाई गई थी। तो उसकी कोई कॉपी है पता नहीं यहाँ न्यूयॉर्क म्यूज़ियम में कहाँ है एक ही कॉपी है वो।
ठीक है। ओके।
तो उसमें डिटेल्स हैं मिसाल है कि भाई हर दिन का एक अलग बादशाह होता है इनका। मंडे का अलग है ट्यूसडे का अलग है वेंसडे का अलग है।
अच्छा।
उनकी अपनी खसूसियात हैं वो उनकी अपनी पावर्स हैं। सिमिलरली एक बड़ी अजीब किस्म की एक लंबी सी उसमें डिफ चीज़ें उसमें मौजूद हैं।
हम्म।
उस सन उस ज़माने के बाद से I don't see anything मतलब ये ज़रूर आपको कहानियाँ मिलेंगी कि फ़लानी जगह परियाँ और ये वो ये या उनको बुलाने का तरीका ये वो भी अगेन वो भी डाउटेबल होता है कि ये किस इंटेंशन में आप क्या करने जा रहे हो।
हम्म। हम्म।
लेकिन कोई ऐसी जनरल इन्फॉर्मेशन या रिसर्च या लाइफ क्या ज़िंदगी होती है इनकी क्या एनवायरनमेंट में रहते हैं ऐसा कुछ है नहीं। उसी पुराने ज़माने की चीज़ें हैं जो कि I think with loss with time वाली बात है। उसके बाद से तो मैंने ऐसी कोई चीज़ नहीं देखी ऑनलाइन ख़ासकर क्योंकि सबके पास रिसर्च का सबसे बड़ा टूल ही यही है।
हम्म।
तो उसके बाद तो कुछ नहीं पुरानी आपको आप नेट पे सर्च भी करोगे तो आपको मिल जाएंगी वो इन्हीं की तस्वीरें होंगी छोटी छोटी।
अच्छा ऑनलाइन वैसे ऐसी काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको मैं नहीं रिकमेंड करूँगा कि आप लोग जाकर सर्च करें बिल्कुल भी। और मैं ये भी इधर कह दूँ कि भाई जो हम डिस्कस कर रहे होते हैं ना, खुदारा खुद एक्सपेरिमेंट करें, ना चले जाना।
हम्म। नहीं, मैं उस पर बताता हूँ ना आपको।
हाँ प्लीज़।
देखिए, मैं जैसे खुद स्टोरी सुना रहा हूँ, बड़े शौक से पॉडकास्ट चला रहे हैं जी, हम यूट्यूबर बनेंगे बड़े होके, ठीक है ना, ये कर रहे हैं।
हाँ। हाँ।
लेकिन मैं जनरली लोग मुझे बोलते हैं आप फलाने की तरह जाके फलानी जगह विजिट क्यों नहीं करते, ghost hunter, ठीक है।
हाँ, ghost hunter, ghost busting ghost hunter.
ऑल्दो लोग करते होंगे, कुछ होता होगा, मैं इस पर कोई कमेंट्री नहीं कर रहा कि क्या सही है क्या गलत है, लेकिन मैं एक बात है जनरली कि एक चीज़ को आप देख नहीं सकते और वो एक चीज़ आपसे ज़्यादा पावरफुल है physically in different forms and shapes, वो आपके पीछे लग जाएगी, आप क्या कर लोगे उसका?
हम्म हम्म वो क्या है? हाँ। क्या उखाड़ लोगे?
जनरली आप क्या कर लोगे? ऐसे आपने स्टोरी सुनाई कि वो जल गई थी, सब कुछ हो गया था उस घर में, आज तक ये है, आज तक उस घर को कोई खाली नहीं, मतलब ये ऐसा तो नहीं है ना कि लोगों ने ट्राई नहीं किया होगा,
आज तक वो घर ना बिक सका है ना वो कुछ भी नहीं हुआ।
लोगों ने ट्राई भी किया होगा कि यहाँ से इसको भगा दें, प्रॉपर्टी अपने पास कर लें, कभी कोई कर सका?
हम्म, हाँ, कोई भी नहीं कर सका।
अगर वो अड़ गया तो आप कुछ नहीं कर सकते। तो ऐसी चीज़ों अपने आप को बुराई में डालने की ज़रूरत क्या है?
कुछ लोग होते हैं जैसे आ, मेरे एक बड़ा पुराना दोस्त था, उसको है ना वो जिन बुलाना आता था, ठीक है।
सही है।
अब अलग अलग तरीके होते हैं बुलाने के, बहरहाल पता नहीं वो बोर्ड, वो एक तो ये आ, कौन सा बोर्ड होता है, Ouija Ouija board, Ouija board, हाँ अच्छा ऊजा।
हम्म। Ouija board कहते हैं उसको, फ्रेंच टर्म है ना, तो इसलिए जी ऊजा लिखा हुआ है।
तो उसने बोला चल अजलान एक काम करते हैं, जिन को बुलाते हैं। मैंने बोला भाई बस इंसान बन। तो उसने मुझे बताया कि यार देखो मैं हाथ पकड़ूंगा तुम्हारा, ठीक है, तुम इसका हाथ पकड़ना, वो तुम्हारा हाथ पकड़े, हम चारों आदमी सर्कल बना लेंगे हाथ पकड़ के, ठीक है, बीच में वो कैंडल वैंडल सारी हरकतें करें, रखेंगे चीज़ें, और मैं कुछ पढ़ूंगा, और वो पता नहीं जो भी हिब्रू था क्या था वो चीज़ मैं कुछ पढ़ूंगा, एंड बस होगा कुछ नहीं।
हम्म। ठीक है।
वो हमने चीज़ फैसिनेट करी है। फॉर एग्जांपल अगर बीच में ये कोई चीज़ ऑब्जेक्ट मैंने रखा हुआ है तो ये ये मूव करेगा, हिलेगा, बस ये फैस वो कुछ तरह फैसिनेट, चलो अब गोस्ट बुलाते हैं, अगर हम हाथ छोड़ देंगे तो ये चीज़ रुक जाएगी और वो इस सर्कल से आउट हो जाएगी।
हम्म। मूव करेगा। जी।
So we have to you know हाथ पकड़ के रखना पड़ेगा।
या
नहीं, कोई शौक नहीं है, मैंने नहीं देखना हिलता हुआ चीता, मैंने नहीं देखनी ऐसी कोई चीज़ है।
बिल्कुल। नहीं, मैं मैं तो अग्री करता हूँ, क्योंकि मैं खुद मेरे साथ अपार्टमेंट्स में कोई आ रहा है, दरवाज़ा ही हो, इवेंचुअली मुझे वो जगह छोड़नी पड़ी, और उस चीज़ छोड़ने की रीज़न भी मैंने वो बताई क्या थी।
क्यों? हाँ। हम्म हम्म
और वो जो साहब भी आए थे ये सब कुछ करने के लिए, वो भी कोई ऐसे हल्के आदमी नहीं थे, मतलब अच्छे काफ़ी पायस आदमी थे, इतने पायस आदमी थे कि जिस दिन उनका इंतकाल था उन्हीं ने अपना उस दिन जो है वो कफन निकाल के अपने सामने रख दिया था।
हम्म प्रॉपर थे।
अच्छा।
ऐसे वो कुछ कड़क थे वो।
कड़क थे मतलब।
तो मतलब सुबह फजर पे जब उनके घर वाले उनके कमरे में गए कि फजर से उठे हुए इबादत कर रहे होते तो सामने कफन पड़ा था और वो फारिग हो चुके थे, मतलब दुनिया से जा चुके थे। मतलब इस तरह प्रिपेयर्ड आदमी था वो। तो वो आदमी कह रहा है आप यहाँ से जाएं, तो ये लड़ाई ख़त्म नहीं होने वाली। तो आप समझ सकते हैं ना, एक चीज़ आप देख नहीं सकते, आप उससे मुकाबला कैसे करें। अब ये जो आपने स्टोरी बताई Ouija board वाली, Ouija board पे भी एक मैं आपको स्टोरी बताता हूँ।
जी। जी जी जी। हम्म हम्म।
अपेरेंटली ये कंफर्म नहीं है मुझे, लेकिन ये मैंने ऑब्जर्व किया तीन लोकेशंस पे जिधर ये काम हो जाता है ना, Ouija board पे बुलाना आना, वो एक तरीके का हॉटस्पॉट बन जाता है।
हाँ।
वहाँ खुद ही आने जाने लग जाते हैं अपनी मर्ज़ी से। ये तीन मकानों में मैं देख चुका हूँ कि तफरी तफरी में बुला लिया, उसके बाद जी अब लोग कह रहे हैं जी घर में बच्चे भाग रहे हैं, फलाना आ रहा है चलता हुआ, कोई छत पे जा रहा है, कोई ये आ रहा है, चीज़ें गायब हो रही हैं, फ़ोन रखा था अभी यहाँ पे सामने टेबल पे, कहाँ गया पता नहीं।
अच्छा। हाँ।
ये हरकतें शुरू हो जाती हैं। फिर जहाँ पे एक्सेसिवली ज़्यादा होता है वहाँ एक्सेसिवली और हरकतें शुरू हो जाती हैं। मतलब वो एक तरीके का हॉटस्पॉट बन जाता है। अब तीन मकान में मैं ये देख चुका हूँ कि ये हरकत की ये हुआ, दूसरे मकान में डिफरेंट लोग डिफरेंट वजूहात की वैसी हरकत की सेम चीज़, कि वहाँ पे फिर थरोफेयर बन जाता है, वो वहाँ पे ज़्यादा आने को। मुझे ऑब्वियसली ये साइंसेज हमें नहीं पता, positive energies negative energies and all that, लेकिन कोई वजह तो है।
हम्म। hmm हम्म हम्म।
और लिंक सारा क्या है कि भाई ये हरकत की थी, उसके बाद, उससे पहले कोई मसला नहीं था, उसके बाद से ये मसले शुरू हो गए कि घर में लिए लोगों को चमाटे भी पड़ रहे हैं।
मैं आपको इसी से रिलेटेड एक जेन्युइन केस बताता हूँ। ऐसे ही तीन चार कज़न्स मिले और मैं ये जो बात कर रहा हूँ वो हमारी पॉडकास्ट फॉलो भी करते हैं, जानने वाली हैं। तीन चार कज़न्स मिले, उन्होंने ऐसे ये पेप्सी का ढक्कन रखा, वो Ouija board उन्होंने लिया तो नहीं, बट हाथ से उन्होंने बनाया, अल्फ़ाबेट्स एंड येस और नो सारी चीज़ें उन्होंने लिखी।
हम्म। हाँ।
अब उन्होंने बोला भाई यहाँ पर कोई है तो वो जो भी वो करते हैं, बोलते हैं, जो तरीका होता है, उन्होंने वो वो चीज़ बुलाई और उसने उनको आंसर किया, येस नो में आंसर किया, कुछ अल्फ़ाबेटिक लेटर्स में आंसर किया, और वो उन्होंने किसी बच्चे की रूह बुलाई थी।
हम्म। हम्म।
अच्छा वो आई, हो गया, हाँ भाई चलो भाई चलो गुड नाइट, अब सोते हैं, वो सारी बातें हो गई, चली गई, हाँ भाई चली गई चली गई। नेक्स्ट डे, अच्छा वो अच्छा खासा कारोबार उन लोगों का पाकिस्तान कराची में मतलब टॉप नॉन फैमिली में उनका नाम शुमार होता था उस टाइम पे। अब वो अगर मोटरसाइकिल पर भी सिंगल लड़का जा रहा है तो उसको फील हो रहा है कि मेरे पीछे कोई बैठा हुआ है, वज़न ज़्यादा बढ़ गया बाइक चलाते हुए, ठीक है, और कोई भी काम कर रहे हैं उसमें लॉस हो रहा है, होए चला जा रहा है, होए चला जा रहा है, इतना कि वो बंदे जो थे वो डेड बेड पे चले गए।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
इतना एक्सट्रीम तक कहानी चला, क्योंकि उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक गेट खोल दिया, वहाँ से वो चीज़ आ गई।
हम्म।
अब वो चीज़ आ तो गई, उसने तबाही फेर दी।
ऐसा है।
इतना तंग किया, इतना तंग किया, इतना तंग किया कि उनका कारोबार भी लहसुन लग गया, उनकी सेहत भी लहसुन लग गई, सबके जो है ना लहसुन के तड़के लग गए।
हम्म। बिल्कुल होता है।
और अब जब ज़ाहिर सी बात सब बड़े हो गए, सब आगे मूव ऑन हो गए, अब वो डिस्कस करते हैं कि यार हमने ज़िंदगी का सबसे बड़ा भंड मारा था, हमने वो हरकत की थी उस टाइम पे।
तो अब जनरली तो लोग कहते हैं रूह बुला रहे हैं, ये भी कहते हैं कि रूह नहीं आती, आता कुछ और है।
हाँ।
वो प्रिटेंड करता है आपके सामने कि वो हाँ तो वो इसीलिए तो ना वो प्रिटेंड करता है।
झूठ क्यों, झूठ भी तो बोलते हैं लोग, जिन्नात झूठ बोलता है ना।
हाँ। जिन्नात में भी वो एक वैरायटी है ना कि एक वैरायटी वो है कि जो बिल्कुल नॉर्मल है, एक वैरायटी वो है जो आपसे नफ़रत करते हैं। जो आपसे नफ़रत करते हैं वो किसी भी लेंथ पे जा सकते हैं आपको नुकसान पहुंचाने के लिए। ये वो वाली पौधा है जो कि शैतान की फॉलोअर है, जो कहती है कि इंसान अशरफुल मखलूक़ात नहीं है, हम हैं। वो उधर उस ज़माने से मतलब वो तो दो ब्रांच, ये दो ब्रांचेज अलग हैं कि एक तो वह जो नॉर्मल हैं जिनमें मुसलमान भी हैं, वो अपने काम कर रहे हैं, ये कर रहे हैं।
अच्छा, पंगा चलता हुआ आ रहा है। हाँ,
जो जनरली वो वाली स्टोरियाँ होती हैं ना कि वो दरख्त आपने काट दिया तो वो आपको तंग करने आ गए, ये वो वाली पार्टी होती है कि भाई वो अपनी दुनिया में अपने चल रहे हैं, अब आपने छेड़ा तो वो आपको तंग करने आते।
ये वो कैटेगरी है, ठीक है। रहता आपने छेड़ दिया और हाँ।
फिर एक वो वाली वैरायटी है कि जो जहाँ आप दिख गए उनको, वो आपको छोड़ेंगे नहीं। जो शैतान बंद होता है रमज़ान में, वो ये वाला नहीं होता, वो वाला होता है, वसवसे वाला।
ओके,
तो वो पार्टी अगर आ जाती है यही सब करने में, तो वो तो आपको पता नहीं क्या क्या बोल देती है आपको, क्योंकि उसने एक ख़ास ट्रैक पे लेके आना होता है, तो वो सब करने को तैयार होते हैं। तो अगेन वही कि Ouija board से आपने किसी को बुलाया, आपने बोला फ़लाने की रूह आ गई, रूह नहीं आती, वो जिन होता है, वो ऑब्वियसली जो उसने हिस्ट्री उसके सामने करीन वगैरह के थ्रू उसको पता होती है, वो आपको बताता है।
जिन होता है वो।
फ्यूचर के बारे में ज़्यादा बात नहीं करता, आगे क्या उसके बारे में ऐसी डिटेल बताएगा कि उसने ब्लू पेन पकड़ा हुआ था, फ़ोन सामने था, वो ये यहाँ रखा था, यहाँ रखा था, कि आप भी कहते हैं यार सच बोल रहा है।
हाँ, जो हो चुका होता है उसके बारे में बताता है।
फ्यूचर जो बोलेगा वो कुछ आड़ा तिरछा ही होगा, और कुछ ऐसा होगा कि वो आपको किसी और ट्रैक पे लेके जाने के लिए होता है जनरली। लेकिन होता यही है कि जब वो बुला लेते हैं ना, तो ज़रूरी नहीं है कि वो जाए। ऐसी बड़ी स्टोरियाँ हमने भी सुनी कि भाई हॉस्पिटल वालों ने बड़े जोश में आके मॉर्ग के अंदर बुला लिया, हाँ कि भाई देखते हैं जी ये जो रीसेंट बॉडी आई है इसकी डेथ कैसे हुई।
अच्छा,
उन्हें ये बता दिए भाई ये हाईवे पे जा रहे थे, टैंकर से टकरा गया, अब वो कह रहा है मैं जाऊंगा नहीं।
उनको तंग कर रहा है। तो ये सब होता है और जनरली आप बुला लेते हो और वो में तो खैर मैंने देखा भी है कि जिस घर में आप बुलाते हो उस घर का सत्यानाश हो जाता है।
हम्म।
इवेंचुअली आप उसको भेज के किसी और को भी दोगे, उनके साथ भी वो होगा। मतलब एक दफ़ा वो आके बैठ गए बैठ गए, नहीं जाते।
बैठ गए। सलाम sleep paralysis
वो एक अलग इंटरेस्टिंग चीज़ है।
वो क्या सीन होता है? अल्लाह का शुक्र है मेरे साथ कभी नहीं हुआ।
नाइटमेयर का नाइटमेयर जो वर्ड है, इसकी एटमोलॉजी पता है आपको?
हम्म। नहीं मुझे प्लीज़ बताएँ।
नाइटमेयर जो है वो बेसिकली ये सही याद नहीं, यूरोपियन टर्म था जिसको बाद में एंग्लोसाइज्ड करके इंग्लिश में नाइटमेयर हुआ है। उसका मतलब था रात में एक चुड़ैल आती है, nightmare.
Okay.
That is how nightmare का फ्रेज आता है। इवन नेट पे भी आप विकीपीडिया पर डालेंगे तो उसके पीछे एक बड़ी साइंस आ जाएगी कि वो sleep paralysis में चुड़ैल आएगी। और ये मुझे बड़ा एक अजीब सी बात लगती है, हमेशा चुड़ैल क्यों आती है, लेकिन बहरहाल वो एक अलग सब्जेक्ट है।
हम्म।
चुड़ैल आएगी तो नाइटमेयर हुआ है, ठीक है जी। Sleep paralysis की स्टोरी ये है कि एक तो साइंटिफिक रीज़न है कि भाई आप जब ब्रेन आपकी जाग रही है लेकिन जो बॉडी है आपका वो सो रहा है, मतलब it's in a state of sleep, आपकी कॉन्शियसनेस जाग गई है, जिसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता करके सारी चीज़ों में जब मूवमेंट आ रही है, यानी कि वो बॉडी कॉन्शियस उस स्टेट में आ रहा है, तो वो एक कोई लैग है जिसकी वजह से आप जाग पहले जाते हो और जिस्म बाद में जागता है, तो वो पैरालिसिस की इफेक्ट इसलिए आती है।
ओके।
तो जनरली आप हाथ पैर हिला सकते हो, लेकिन ये नहीं है कि मतलब यूं उठा लोगे, थोड़ा सा मूवमेंट होगी, बहुत कांपती हुई।
मूवमेंट होगी कांपती हुई।
उसमें लोग कहते हैं कि जी विजन्स नज़र आते हैं कि कोई चलती भी आ रही है या कोई आ रहा है या इस तरह का कुछ हो रहा है।
हम्म।
अब इस पर एक स्कूल ऑफ थॉट वो वाला है कि भाई ये क्योंकि आप इस स्टेट में हैं कि आपको तो यही नहीं पता कि आंखें भी आपकी सही देख रही हैं कि नहीं कर रही हैं, अभी भी वो भी उस सेमी जागती हुई स्टेट में हो सकता है कुछ का कुछ देख रही हूँ, एक्चुअली सामने कुछ और हो, तो वो है। दूसरे वाले कहते हैं जी कि आपके ऊपर कोई पोजेस करने की आपको तरी कोशिश कर रहा होता है, तो वो ये सिम्टम्स होते हैं।
हम्म हम्म।
It's a very thin line कि भाई मेडिकल कंडीशन है, ये सुपर नेचुरल कंडीशन है।
हम्म।
लेकिन I think कि जनरली सुपर नेचुरल नेचुरल अगर कोई कंडीशन होगा तो पैरालिसिस नहीं होगा, थोड़ा सा आपके जिस्म पे वेट फील होता है, लाइक कोई आपको दबा रहा है, तो उस उसमें क्या होता है, कोई आपको दबा रहा है, आपके हाथों पे उसने फोर्स किया हो तो टांगे तो चलनी है, ऐसा होता है।
हम्म।
Sleep paralysis में तो पूरा जिस्म ही आपका ठंडा पड़ा हुआ होता है। अब ये इस पर कोई वही बात है, रिसर्च इतनी इंटेंस तो है नहीं, लेकिन ये बात तो है कि ये होता है, it's a phenomenon कि आप जाग पहले जाते हो, जिस्म बाद में जागता है, जिसकी वजह से फीलिंग आती है जैसे कि आप पैरालाइज्ड हैं।
मेरे एक दोस्त को हुआ था और उसने जिस तरीके से मुझे एक्सप्लेन किया था और मैं उसको ही देख रहा था कि भाई या तो तेरा दिमाग ख़राब है या तो तू झूठ बोल रहा है।
हम्म
उसने अपनी कंडीशन ये बताई थी कि उसको पसीना आना शुरू हुए, हाथ पैर अटक गए, आंखें उसकी ऊपर चढ़ गई और वो हिलने की कोशिश कर रहा है।
ठीक है।
और उसका ये कहना है कि भाई कोई चीज़ मेरे ऊपर थी और उसने मेरा गला घुटा हुआ था।
अच्छा।
हम तो है ना <laughs> गंदी बात कर रहा है। <laughs> साइड बढ़ गया। लेकिन ये एक्चुअल में होता है।
हाँ हाँ। It's very frequent बहुत सारे लोगों के साथ हुआ।
हाँ मेरे साथ नहीं हुआ, मैं तो अल्लाह ना करे मैं रियली ओए ओए
जुनैद अकरम के साथ हुआ है? हाँ। जुनैद अकरम के साथ हुआ है। उसने कहा कि ये तो दुबई में हुआ था कि उसने कहा कि मुझे कोई साया सा नज़र आया था, फील हुआ था आते हुए, लेकिन उसने जनरली क्या किया, उसने क्यों मतलब अपने आप को ढीला छोड़ा, आंखें बंद की, बोला रिलैक्स।
हाँ।
जब आप कुछ कर नहीं पा रहे ना तो हाइपर होने से बेहतर आप आंखें बंद करके ठंडे हो जाओ, बिल्कुल ही ना रिलैक्स हो जाओ, नहीं हिल पा रहे कोई बात नहीं, थोड़ी देर में खुद ही सही हो जाएगा।
वो ऊपर
तो वो उस अप्रोच से चला, वो उसने कहा कि उसके साथ एक आध दफ़ा हुआ, उसके बाद वो ठीक हो गया।
सलमान भाई सर आपकी बात करूँ, मुझे एक बात बताएं, क्या जिन जानवर का शेप अख्तियार कर सकता है?
हम्म। बिल्कुल,
कंफर्म?
ये तो लिखा हुआ है, सांप, कुत्ता, बिल्ली।
छिपकली।
जी, ये तो है। और भी शेप्स होते होंगे, लेकिन ये तो मेंशन है कि ये फेवरेट शेप्स होते हैं।
हम्म, सोचो मैं कितने जानवर पालता हूँ, <laughs> क्या भरोसा। जैसे है ना, जैसे वो किस्सा है ना कि दो दोस्त बाहर चबूतरे पे बैठ के बातें कर रहे थे और जानी तू सुना, बस यार अल्लाह का शुक्र है तू सुना, सामने बिल्ला जा रहा होता है, वो तो भाई यार बिल्ला देख कितना सेहतमंद है यार माशाल्लाह से, फुल खाता पीता मोटा ताज़ा।
जी ना। हम्म। हाँ।
तो बिल्ला मुड़ के कहते तेरे बाप का खाता हो गया।
<laughs> हो सकता है।
ये किस्सा बड़ा मशहूर है ये वाला।
<laughs> भाई होने को कुछ भी हो सकता है।
होने को तो कुछ भी हो सकता है।
अब सबसे पहली स्टोरी मैंने जो की थी वो यही थी कि वो खातून को किताब मिलती है, उनके कोई दादा होते हैं थोड़े वो सूफ़ी टाइप, तो अलग अलग किस्म के वजीफ़ों की किताब थी।
हम्म।
तो उसमें कोई किताब थी जिसमें कोई परियों का कोई जिक्र लिखा हुआ था ना कि परियां दिख जाएंगी। अब छोटी बच्ची थी, बारह साल या दस साल की, उनके जहन में वो फुल ना बारबी गर्ल वर्ल्ड चल रहा था।
हम्म। हाँ।
वो नाना या मेरे ख्याल है नाना की बुक थी वो, इंतकाल के बाद वो बुक उठा के चुपके से ले आई कि भाई ये मैं करूँगी तो ये होगा, तो ना फुल वो वाला हिसाब होगा।
हाँ। हाँ। हाँ।
पहले दिन किया कोई मतलब कुछ अमल करना था, एक हफ्ता या दस दिन, रात को कोई ढाई तीन बजे वो जो उसका टाइम होता है तहज्जुद के टाइम के आसपास। एक दिन किया कुछ नहीं हुआ, दूसरे दिन किया, जब किताब पढ़ के रखी सामने एक बिल्ली बैठी हुई है एक। दूसरे दिन पढ़ के रखा, तीन या चार बैठी हुई हैं। उसने ये छोड़ा कब, जब फिर पढ़ी, कोई मेरा ख्याल है चौथा दिन था, मतलब पूरा करने में अमल में दो या तीन दिन रह गए थे, उसने फिर पढ़ के जब नीचे रखी पूरे हॉल में बिल्लियाँ भरी हुई थी।
वो डर के भागी अपने कमरे में जाके बैठ गई। अब वो लिखने वाली ने कहा कि भाई उस दिन के बाद से रात मेरे लिए इतनी मुश्किल होती है क्योंकि मुझे मुस्तकिल चहलकदमी की आवाज़ आती है, जैसे लोग आ रहे हैं जा रहे हैं आ रहे हैं जा रहे हैं आ रहे हैं जा रहे हैं, कुसर पुसर करते हुए आ रहे हैं जा रहे हैं आ रहे हैं जा रहे हैं। अब वो तो खैर बच्ची थी, वो कह रही है आज तक ये मसला मेरा हल नहीं हुआ। तो
हमारे एक दोस्त हैं, वो इस पॉडकास्ट में भी आ चुके हैं, तो वो एक अमल करते थे बाथरूम जाने से, मतलब बाथरूम में एंटर होती कुछ पढ़ते थे।
ठीक है, वो तो एक तो दुआ भी तो है ना एक घंटा रोने।
वो तो दुआ है, वो दुआ पढ़ के जानी चाहिए, लेकिन एक वो एक चीज़ पढ़ते थे, वो बहुत सारे लोगों ने लिखा है आप क्या पढ़ते थे क्या पढ़ते थे।
हम्म।
देखिए हर चीज़ का एक जिन होता है, और एक गलाज़त में भी जिन होते हैं, गलाज़त का भी जिन होता है, बाथरूम में भी एक जिन होता है।
जी जी जी। हम्म।
तो अब लोग डर जाएंगे बाथरूम जाने से भी। खैर, तो क्या करते थे बाथरूम चार इकतालीस दिन का जी वो एक, एक कोर्स था, वो बाथरूम जाने से पहले वो एक चीज़ पढ़ के जाते थे, बाथरूम से फ्री होके वापस आ जाते। अब ये चीज़ उसने अपने घर में बता दी थी कि भाई मैं ये चीज़ कर रहा हूँ, अपने भाई को बता दी थी। भाई ने बोला भाई किन चक्कर में पड़ा, वो करता रहा।
हम्म।
अब उसने अपना रूटीन बना लिया था, जाते हुए पढ़ता हुआ जा रहा है, जाते हुए पढ़ता हुआ जा रहा है, जब भी बाथरूम जा रहा है दिन में forty days, forty one, forty days तक उसने किया। जब फोर्टी वन वाला दिन आया तो वो भूल गया था कि मैं कुछ कर रहा हूँ, और वो दिन कंप्लीट हो चुके थे। उसने दरवाज़ा खोला है, जैसे ही दरवाज़ा खोला सामने एक आदमी था, उसका चेहरा नहीं था। अब ये आदमी है और उसके पीछे शीशा है। आदमी का चेहरा उसने डिस्क्राइब किया जैसे कलगी होती है ना, जैसे आपने टर्की देखा है और मुर्गे का ताज देखा कैसा वो का लाल सा वो लटका हुआ गिलगिला सा होता है, उस आदमी के पूरे चेहरे पे कलगी लटक रही थी नीचे तक।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और उसने पीछे यूं शीशे में देखा उसके, तो उसके पीछे पे भी सेम इमेज जो मुंह पे था वही चीज़ भी थी। तो उस शख्स ने उसको कुछ बोला और यहाँ से उसको कुछ जवाब देना था, उसने कुछ बोला अपनी आवाज़ में, ये घबरा गया, इसने जवाब नहीं दिया, ये बेहोश हो गया। उस मोमेंट पे होता ये कि अगर तो आप उसको जो वो पूछता है उसका वो जवाब दे दो तो ज़िंदगी भर आपका वो गुलाम होता है, और अगर आप ना बोल पाओ, बेहोश हो जाओ या कुछ भी हो जाए, तो वो आपके ऊपर दस हज़ार गुना भारी हो जाता है।
सही है। हम्म। बिल्कुल।
और ऐसा ही हुआ था, मेरा गेस्ट आया था, मेरा दोस्त मोबी, और वो बिल्कुल मरने वाला हो गया था।
नहीं, ये स्टोरियाँ बहुत आई हैं, जेन्युइन है ये।
ये तो जेन्युइन केस है, ओरिजिनल फुल ऑन
फोर्टी डेज वाला चिल चिल्ला, चिल्ले का मतलब ही फोर्टी डेज होता है।
चिल्ला चिल्ला होते हैं।
तो ये चिल्ले वाली स्टोरी जो है, ये जैसे सी व्यू की चुड़ैल थी, वो अपेरेंटली कोई औरत थी जो चिल्ला काटने आती थी।
अच्छा सी व्यू अच्छा हाँ ये सी व्यू में भी था कि ये बड़ा मशहूर हुआ था कि वो वीडियो बनाई थी और उसमें भी नहीं आ रही थी वो खातून।
हाँ। हम्म, लेकिन वो खातून चिल्ला काटने आती थी, वो एक बेचारा, वो तो एक वो आपको याद हो पिज़्ज़ा हट होता था सी व्यू पे, उस पर एक छोटा हाँ उसने बताई थी कि वो उस जो बचा हुआ खाना होता था वो उसको दे देता था।
क्या सीन था वो? छोटा हाँ जिनका भी डेथ भी हो गई है अब वो हाँ।
तो उसको पता था कि ये औरत आती है तो वो कोई ऐसा अमल कर रही थी उसको पानी में उतर के करना पड़ता हो।
ओके। अच्छा।
तो अब वही है जो दूर से देखता हुआ जा रहा है, उस हर किसी ने ना रात को देखा तो एक अपनी स्टोरी, एक अपनी फैंटेसी बना दी। किसी ने चुड़ैल बोल दिया, किसी ने ये कह दिया, किसी ने वो कह दिया। वो एक्चुअली कोई औरत थी, वो वही सेम चालीस दिन या चिल्ला वाली कोई स्टोरी थी।
हाँ।
अब जनरली होता क्या है, सब में ये होता है, सबकी लालच एक होती है कि मैं कब्ज़ा कर लूँगा, उससे मैं ये करूँगा, उससे मैं वो करूँगा, जुनेद बंगाली बन जाऊँगा मैं, लोगों के हाँ वो मसले हल करने लगूँगा, पैसे लेने लगूँगा, ऐसे ही काम।
जुनैद बंगाली भी एक कैरेक्टर है। हाँ।
अब सक्खर की सेम स्टोरी थी सक्खर की कि बंदे ने बताया कि उनके कोई दा चाचा थे या कोई मामू थे, मतलब वो बचे नहीं। उनकी स्टोरी क्या थी कि उनको लंगड़ा हमेशा उन्होंने देखा था एक टांग के बगैर, और वो एबनॉर्मल भी हो गए थे और वो बहुत जल्दी चल बसे थे।
हम्म।
तो पूछा कि भाई ये मतलब इनको हुआ क्या था, और टांग सिरे से ही नहीं थी, मतलब ये नहीं कि पोलियो वोलियो नहीं, मतलब टांग ही नहीं थी।
वो टांग ही नहीं थी
तो उनकी स्टोरी भी ये थी कि उनको बचपन में किसी ने ये पट्टी पढ़ा दी थी कि ऐसा करके चालीस दिन करो तो ऐसा दायरा बनाना होता है और जगह ऐसी चुननी होती है जहाँ पे ऐसी चीज़ें का आमद हो, आना जाना हो।
हम्म हम्म।
जैसे इसने वॉशरूम या बाथरूम की बात की तो सिमिलरली कब्रिस्तान होता है, और जेनेरिकली लोग कब्रिस्तान जाते हैं अपने घर से दूर जाके ये काम करते हैं, क्योंकि उनकी एक सोच है कि मैं वहाँ जाके करूँगा तो पीछे नहीं आएंगे, लेकिन जो पीछे आने वाला हो तो वो आ जाता है।
हम्म। सही है।
तो उस बंदे ने क्या किया था कि जब जवानी में उन्होंने वो इस एक उनको तरीका बताया था कि आपने हिसार बांधना है, एक सर्कल बनाना है और चालीस दिन तक ये काम करना है वहाँ अंदर जाके और फलाना फलाना, और कुछ आखिर के दिनों में तो वहाँ सर्कल से निकलना ही नहीं है, आप उसी में रहना, आप सर्कल से हरगिज़ बाहर नहीं निकलना वरना फिर जिम्मेदार नहीं होंगे।
हम्म।
तो ये काम वो भाई सक्खर के थे कोई, वो करते थे। अब कहते हैं शुरू में कुछ दिन गुजरे, कुछ भी नहीं नज़र आया, फिर दस दिन के बाद जानवर से नज़र आने लगे, अंधेरे में रात में आते थे। ये अमल वही रात का था, रात में चक्कर काट रहे हैं इधर उधर जानवर। फिर कह रहा है जैसे जैसे दिन बढ़ते जा रहे हैं वो जानवर भी अजीब से होते जा रहे हैं ना, जैसे बिल्ली है, बिल्ली के सर पे सींग निकले हुए हैं, इस तरह का अजीब कुछ चीज़ें।
ओ।
उसके बाद अब अंधेरे में लोगों की भीड़ें नज़र आने लगी ना, लोग खड़े हुए हैं इंसानी तरीके के। अब जैसे वक्त गुजरा और तो अब वो इंसानी शेप्स चेंज होके, जिस तरह ये बताया कि उसका मुंह ऐसा था तो कोई ऐसा है जैसे कि उसका मुंह जो है ना जल के बह गया है, इस तरह की शक्लें हैं और ऐसी लोग नज़र आने लगे।
हम्म।
अब वो घबरा रहे हैं भाई साहब, और अब वो टाइम आ गया कि जब उनको सर्कल में रहना ज़रूरी हो गया अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए।
हम्म।
एक दिन क्या होता है, ये बिल्कुल एंड की कहानी है, वो देखते हैं कि एक आदमी आगे बढ़ा रात में, इनका दो या चार साल का बच्चा था, वो उसकी गोद में है, और वो कहता है अगर तूने ये अमल नहीं छोड़ा और ये दायरे से बाहर नहीं आया मैं इसको मार दूंगा।
हम्म।
वो ऑटोमेटिकली वो एक उसमें आ गया झटके में कि मेरा बच्चा इसके हाथों में चढ़ गया, और ऑटोमेटिकली एक टांग उसने सर्कल से बाहर निकाल दी। कहते हैं जी उसने टांग बाहर निकाली, उसके बाद उन्हें होश नहीं, आंख खुली, अस्पताल में पड़े हुए थे, टांग गायब, टांग खा गए वो, मतलब सिरे से जो जितना बाहर उस दायरे से टांग निकाली थी घुटने के नीचे से गायब। वो कोई बच्चा बच्चा लेके नहीं आए थे, वो एक धोखा दिया था कि तुम किसी तरीके से बाहर आ जाओ, तो जितना हिस्सा उनका निकला था वो ऑन the spot गायब हो गया वो, और उस ब्लड लॉस से बेहोश हुआ। दिन में लोग उसको चेक करने आए थे तो वो भाई मिले, उसके बाद से वो मेंटली डिरेंज भी हो गया था, टांग वांग के लॉस की ब्लड वगैरह की वजह से और इश्यूज थे, मेंटली डिरेंज भी हो गया था।
हम्म।
और फिर उस बंदे का अगर कोई इलाज नहीं हो सका, ज़िंदगी भर मेंटली डिरेंज ही रहा और वैसे ही मर गया।
हम्म। आप क्या कहना चाहोगे, इन चीज़ों से बचा कैसे जाए?
देखिए जनरली तो एक चीज़ मैंने देखी है, ये एक तो ये वाला सिलसिला है कि बुला रहे हैं खुद से दावत दे रहे हैं।
ये तो नहीं करना चाहिए भाई।
यार जनरली होता ये है कि आप चीज़ों को अरबी अप्रोच से लेके चलें, अरबी वाले इसको जो है ना कोई सुपर नेचुरल चीज़ लेके नहीं चलते, ये बोलते हैं हाँ भाई ये है वह है तो है, ये वो वाली अप्रोच होती है।
अच्छा। हम्म।
हम लोगों ने थोड़ा हवा ज़्यादा दे दी, ओ हो ये हो गया।
अब हाँ।
उनका तो अप्रोच है कि भाई ये भी एक जानदार है, ये अपने काम से काम रखे, मैं अपने काम काम से काम रखूँ। इशू क्या होता है, आप वही छोटी सी मिसाल है, आपका घर है, आप ड्राइंग रूम में बैठे टीवी देख रहे हैं, मैं आपके घर में आया, गुटखा थूका, सिगरेटें पी, इधर गंद मचाया, चीज़ें उठा के फेंकी और मैं चला गया। आपका क्या एटीट्यूड होगा फिर?
हट जाएगी मेरी, पागल हो जाऊंगा मैं तो, ज़ाहिर सी बात है।
आप मेरे कूटने आएंगे ना फिर पीछे। तो जनरली क्या होता है, मैं जंगल में जा रहा था, मैं मैंने गाड़ी रोकी, मैंने मुझे फारिग होना था, मैं दरख्त पे चला गया, मैं ये कर लिया। मेजॉरिटी तो यही होता है।
हाँ, फलाने दरख्त पे गए थे हमारे।
हाँ, तो वजह क्या हो, वजह यही है, आप किसी के घर के ड्राइंग रूम में जाके कुछ करके जा रहे हो तो वो तुम्हारे साथ क्या करेगा, वो तो आप सलाम तो नहीं करेगा ना, वो गालियाँ ही देगा।
हाँ।
तो जनरली जो आपको तौर तरीके बताए हुए हैं कि आप आउटडोर्स जाएं तो ये काम इस तरह ना करें, ये ना करें, ये करना करें, तो आप यही प्रैक्टिस कर लें, दैट्स इनफ। बाकी ओवर एंड अबव तो जाहिर सी बात है वो कोई नहीं बता सकता कि आप जब खुद कुछ करेंगे तो कॉज एंड इफेक्ट तो होती है, जब करोगे हरकत तो फिर होगी भी हरकत।
अच्छा चलें, ये आपके साथ मसले हो गए, आपने कहीं कहीं से गुज़र बसर हो गया, किसी कहीं आपने पैर रख दिया, या मगरिब के टाइम पे छत पे चले गए परफ्यूम लगा के, या लड़कियों के खुले बालों का भी एक वो है कि लड़कियों को खुले बाल नहीं रखने चाहिए मगरिब के टाइम, असर मगरिब के दरमियान जितना बड़ा भारी वक्त होता है।
हम्म।
इस सारे सिलसिले के दरमियान एक कौम ऐसी होती है जो अपना धंधा चमकाती है
हम्म। बिल्कुल।
और इसमें जो मजबूर होता है वो हलाल भी होता है। मतलब मजबूरी में फॉर एग्जांपल हमारे थे, मिले थे हमारी अम्मा को एक, तो आपके बेटे पर जिन का साया है,
हम्म। हम्म सही है।
मुझ पे जिन का साया हो गया था, मुझे भी नहीं पता था।
हम्म।
अच्छा जिन का साया है, अब वो अम्मा को बोल दिया जिन का साया है ये और वो। अम्मा अच्छा जब भी ये स्कूल में पास नहीं हो रहा, जब भी मेरा बच्चा इतना कमज़ोर रहता है, बुखार जब भी, जॉन्डस जब भी दो बार हो चुका है।
जी।
अच्छा अम्मा के दिमाग में पचास हज़ार रुपये लगेगा, ज़ाफ़रान के पानी से मैं ना इनको तावीज़ बना के दूंगा और सोने की, सोने की बोला, चांदी की प्लेट में वो पानी डाल के इसने पीना है, वो फजर के बाद उठ के पैर पीना है।
हम्म। हम्म। हाँ। पीना है या पता नहीं कुछ करना होगा।
अब मैं सोच, मैं अच्छा उस, ये ज़्यादा पुरानी बात नहीं हो, दो ग्यारह बारह की बात है। मैं सोच रहा हूँ, मैंने बोला यार क्या बात कर रहा है यार, अब मेरी अम्मा भी सोच रही है चलो ठीक है अत्ता अल्लाह वाला है भाई, तो भाई फी सबीलिल्लाह काम कर दे, या बोल दे अपने अपनी तरफ से जो हदिया देना भाई दे देना। एक प्रिस्क्रिप्शन बनाया उन्होंने भाई, ये ज़ाफ़रान, इतर, चांदी की प्लेटें,
हाँ। नहीं उ, उसमें ये भी होगा कि ये आपको मिलेगा नहीं मुझे दे दें पैसे मैं ले आऊँगा।
हाँ मैं ला दूंगा।
ये भी होता है।
हाँ
आप जहमत ना करें मैं कर लूँगा।
आ,
नहीं ये मंजन तो हमारा पुराना है।
सर ये मंजन, इस मंजन से लोग बेवकूफ़ बहुत बनते हैं। एक साहब आए थे यहाँ पर मेरी पॉडकास्ट में, मैं उनको दोबारा ही बुलाना चाह रहा हूँ, दुआ यार आ सकते हैं तो उनको प्लीज़ दोबारा बुलाना। सर उन्होंने मेरे सामने क्या किया, उन्होंने कहा देखो मेरे हाथ में कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। उसने यूँ सिगरेट ली, जिन सिगरेट पीता है,
हम्म।
अंगूठ यूँ किया, सिगरेट अंदर चली गई, ये यूँ किया, सिगरेट गायब, सिगरेट गायब।
वाह।
लेकिन यहाँ पे वो सिलिकॉन का अंगूठा मुझे नज़र आ रहा है, लोगों को नज़र आ रहा है, लोगों ने स्क्रीनशॉट्स लेके लगाए हैं।
हम्म।
अच्छा उस टाइम पे तो मैं तो मामा ये तो बहुत टाइम
हाँ तो ये पार्लर ट्रिक्स तो उसी वक्त आपके सामने के कैमरे के लिए नहीं होते ये आपके सामने के लिए होते हैं।
हम्म
क्योंकि आप वो आप देख नहीं सकते।
आप रिकॉर्ड नहीं करते, आप आप देख रहे हैं ना कि अब दिमाग इधर उधर हुआ हुआ है।
देख नहीं सक रहे ना।
बाद में फुटेज देखी, मैंने कहा अच्छा चचा तो बड़े कोई, लेकिन खैर उनको मैंने ऑन स्क्रीन बोल दिया था और वो ख़ुद भी उन्होंने एक्सेप्ट किया था ये सब नज़र का धोखा होता है, ठीक है, और ऐसे बातों में नहीं आना चाहिए, लोग आपको गुमराह करते हैं, ये चीटिंग करते हैं।
हम्म। हाँ।
आप अल्लाह का कलाम पढ़ें, आयतुल कुर्सी पढ़ें, कुल पढ़ें, जो भी जो कुरान में लिखा हुआ है कि हर सोल्यूशन जो है वो अल्लाह ताला ने ऑलरेडी दिया हुआ है।
हम्म।
तो लेकिन ऐसे लोग होते हैं कि फ़लाना भाई, ढिमकाना भाई,
बिल्कुल ऐसा। यार असल में मायूसी का मसला है ना तो कोई मायूस इस लेवल पे पहुंच गया हो कि अब उसको लगता है कि भाई मेरे पास कोई मतलब वो बैक इन अ कॉर्नर है उसको लग रहा है मैं बाहर नहीं निकल सकता। एक आदमी आके आपको मंजन देना शुरू कर दे कि मैं आपके सालों के मसले यूं हल कर दूंगा।
फिर आप ऑटोमेटिकली आप सुनोगे ना कि कैसे इतने सालों से प्रॉब्लम में हूँ, ये वो, ये मसला है आपके साथ, ये आपके ऊपर शराब है, कालिया प्रेत आत्मा का साया है, फलाना है, धमाका, जो जो मंजन जो चलता है वो आपको बेचना शुरू करेगा, आप सुनते जाओगे, आप उसमें और शुरू शुरू में बिल्कुल ही वो ऐसा होगा कि मुझे कुछ देने की ज़रूरत नहीं है, आप, मैं तो सिर्फ आपके भले के लिए काम कर रहा हूँ।
हम्म। हाँ। हाँ जा।
फिर वो आहिस्ता आहिस्ता कि देखें ये तो अब एक काला बकरा नहीं है तो पंद्रह सोलह लगेंगे, तो उसके लिए इतने पैसे चाहिए। बोलेंगे यार आप सोचोगे यार पंद्रह सोलह काले बकरे मैं कहाँ से लाऊं, वो कहेगा यार आप किस चक्कर में पड़ेंगे, आप मुझे पैसे दे दें मैं ले आऊँगा।
हम्म।
फिर यहाँ से वो कहानी शुरू होती है और फिर वो बढ़ती चली जाती है। एक पॉइंट आएगा कि आप खुद या तो रियलाइज़ करोगे या वो खुद गायब हो चुका होगा पैसे वैसे हट के। हमारे यहाँ तो तुम आप पता ही है, मंजन तो ज़बरदस्त है।
हमारे यहाँ तो बहुत सारी चीटिंग होती है। तो मैं यही कहना चाहूँगा लोगों के यार बराए मेहरबानी ऐसे धोखेबाजों से बच के रहें।
नहीं मैं तो यही कहता हूँ ऑथेंटिक आज मैं इलाज कराने अपनी गाड़ी का किसी पेंटर के पास तो नहीं जाता ना, मैं किसी मैकेनिक के पास जाता हूँ ना, तो मैं अपने इस तरह के मसले हल करने के लिए मैं आड़े तिरछे के पास क्यों जाता हूँ, मैं किसी ऑथेंटिक मुफ्ती के पास क्यों नहीं चला जाता या किसी अल्लामा के पास नहीं।
हम्म। हम्म।
मतलब इस सब्जेक्ट के अलावा हर चीज़ में हमें स्पेशलिस्ट चाहिए, डॉक्टर ये फलाना।
हम्म ऑफ कोर्स
अब ये जो बंदा जो बोलना शुरू होता है आप उसके पीछे पड़ जाते हो यार कि हाँ ये बंदा ठीक है भाई, या तो मुफ्ती हो या कोई ऑथेंटिक आदमी हो जो इस काबिल हो कि आपसे बोल सके।
हम्म। बे भाई मेरा आप मैं आपको अपना फेसबुक का इनबॉक्स दिखा दूँगा मुझे इतने सारे मैसेज आए मैं अजलान भाई हमारे फलाना पे जिन वो उतारते हैं।
हाँ मुझे भी आते,
आप आपको भी आते होंगे कि यार अब ये मसला हल कर दें ढिमकाना मसला।
हाँ आते। मैं सबको ये बोलता हूँ मुफ्ती के पास जब मैं कुछ नहीं बताऊंगा, मैं अपने मैं कुछ बोल दूँ वो टेक्निकली गलत भी हो सकता है, वो सही मुझे पता थोड़ी।
कुछ का कुछ खुदा ऊपर भी मुंह दिखाना है भाई क्या और नहीं तो क्या।
हाँ मैं मुझे क्या पता मैं कौन हूँ, मैं कोई मुफ्ती थोड़ी हूँ या मैं कोई अल्लामा थोड़ी हूँ या आयतुल्लाह बैठा हूँ यहाँ पे।
हाँ। हम्म।
आप उनसे बात करो जिन्होंने इस चीज़ को पढ़ा है, जो समझा है, जो सीखा है, वो आपको बताएंगे कि इसका हल क्या है और वो बता भी देंगे। ये मामला हो सकता है बिगड़ जाए किसी आड़े तिरछे के पास जाने से, ये भी होता है। और ये नेवर एंडिंग इशू है भाई
ये नेवर एंडिंग टॉपिक भी है।
जी। हमारे यहाँ इन्फेचुएशन है इस चीज़ के साथ, देखना भी है, नहीं भी देखना, सुनना भी है, नहीं भी सुनना।
Doctor Solangi साहब। सर ये बड़ा मज़ा आया सलमान भाई thank you so much आप आए और ये जितनी सारी हमने बातें की हैं आप जाएं आप doctor Solangi also known as Salman या Salman also known as doctor Solangi.
Thank you for having me Azlan. बस Doctor Solangi ज़्यादा मशहूर है, सलमान को तो कोई जानता नहीं है
हाँ आप Doctor Solangi को फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर मेंशन कर दूंगा। एंड आप जाएं इनका यूट्यूब भी है किस नाम से है?
जी। यूट्यूब Doctor Solangi के नाम से, अगर ऐड करना तो at the rate evil spells.
Evil spells, क्या बात है भाई, मतलब चेक कर रहा है ईवल स्पेल। इंस्टाग्राम और यूट्यूब दोनों का मेंशन किया हुआ है, डिस्क्रिप्शन अंदर जाके आप देखें। Metatainment को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो करें। एंड स्क्रीन पे नंबर आ रहा होगा। अब सीन पता है क्या, अगर अगर आपके साथ कोई ऐसा सीन हुआ हो, कोई ऐसी स्टोरी हो, तो मुझे वॉइस नोट कीजिएगा, मज़ा आएगा सुनने में।
बिल्कुल।
उसको हम फीचर भी करेंगे और हो सकता है आपको भी शायद पॉडकास्ट में बुला लें। तो बहुत सारा ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।
अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफ़िज़।